हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर आपके लिए फिर से एक बार चैप्टर नंबर जो हमारा फोर्टीनवा है, प्राकृतिक संसाधन और प्राकृतिक संपदा वाला, ठीक है, उसका One Shot लेकर आ गई हूँ। और चैप्टर नंबर 14 के बाद चैप्टर नंबर एक ही बचेगा, तो हमारे बायो के One Shot भी हो जाएंगे कंप्लीट। और मुझे लगता है आप काफ़ी उसका देख रही हूँ, मैं आपके कमेंट्स भी पढ़ रही हूँ, आप उसको अच्छे से पढ़ रहे हैं, काफ़ी बच्चों को इससे जो है लाइक और शेयर भी आ रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि आपके फ़ायदे की बात हो रही है। तो शुरू करते हैं चैप्टर नंबर 14 और उसका One Shot शुरू करते हैं। क्या क्या है एक बार हम देख लेते हैं। तो हमने काफ़ी कुछ चीज़ें इसके अंदर पढ़ी थी और नाइट्रोजन, कार्बन चक्र, ऑक्सीजन चक्र, बाकी सारी बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी। तो आज हम बस उसका क्विक रिवीजन करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि प्राकृतिक संपदा होती क्या है। तो हमने बात की थी कि हमारे इस पृथ्वी पर जितने भी ऐसी चीजें पाई जा रही हैं जिसमें जीव भी हैं और निर्जीव वस्तुएं भी हैं, जो भी इस पृथ्वी पर उपलब्ध है, चाहे वो छोटे से छोटा पानी ही क्यों ना हो, पानी की बूंद क्यों ना हो, चाहे वो बड़े से बड़ा कोई जीव क्यों ना हो, सभी प्राकृतिक संपदा के अंदर आते हैं। ठीक है, तो प्राकृतिक संपदा क्या है और कौन-कौन सी है? तो हमने हमारी पृथ्वी को जो है तीन मंडलों के अंदर जनरली बांटा हुआ है और उससे मिला के फिर हमने एक और मंडल बनाया है। सबसे पहले हम बात करते हैं स्थल मंडल की। तो स्थल मंडल क्या है भाई? जितनी भी जमीन है इस पृथ्वी पर वो सारी स्थल मंडल के अंदर आती है। जितनी भी हमारी पृथ्वी की बाहरी परत है, जो भी स्थल है, है ना, लैंड है जो भी, वो सब क्या है, स्थल मंडल के अंदर आता है। इसी तरह जो हमारी पृथ्वी है उस पर पिचहत्तर प्रतिशत भाग क्या है, जल है। तो जितना भी जल वाला भाग है उसे हम क्या कह देते हैं, जलमंडल कह देते हैं। तो जलमंडल की परिभाषा क्या लिख सकते हो, यह भूमिगत जल के रूप में भी पाया जाता है और इन सभी को जलमंडल कहते हैं। परिभाषा पूछ ले तो क्या लिखोगे, तो पृथ्वी के ऊपर पिचहत्तर परसेंट जल पाया जाता है। इस जलीय स्थलाकृति को या जलीय आकृति जो पृथ्वी पर पाई जाती है उसे हम क्या कहते हैं, जलमंडल कहते हैं। स्थलाकृति मत लिखना, स्थल में आ जाएगी। ठीक है, पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल की मात्रा को क्या बोल रहे हैं, या जल को हम क्या कह रहे हैं, जलमंडल कह रहे हैं। अब ऐसे ही भाई वायु भी है, जल है, स्थल है और तीसरा हमारे पास क्या है, वायु है। तो पृथ्वी पर जो वायु है, जो घनी, जो आज भी है, यहाँ पे भी है, मैं खड़ी हूँ वहां पे भी है, हर जगह पे है, तो उसे हम क्या कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं। अब ये तीनों मिल रहे हैं जहां पे, वायुमंडल, स्थल मंडल और जलमंडल, ये एक दूसरे से मिलकर जीवन को बना के रखे हुए हैं। आप अगर हैं तो आप बिना लैंड के नहीं रह पाओगे, बिना पानी के नहीं रह पाओगे और बिना हवा के भी नहीं रह पाओगे। तो ये तीनों मंडल मिलकर जीवन को पॉसिबल बना रहे हैं। इसके इसके बिना जीवन नहीं चल पाएगा। और यहाँ पे इस पृथ्वी पर जीवन क्यों है, क्योंकि ये तीनों मंडल हमारे पास है।
स्थल भी है, जल भी है, वायु भी है। तो इसी कारण यहाँ पे एक और जो जीवों का समूह बना हुआ है। अब जीव क्या है ये बात आप एक बार ध्यान में रखें कि पौधे और जंतु दोनों जीवों के अंदर काउंट आते हैं, ठीक है। जो भी लिविंग थिंग है वो सारी जीव है हमारे लिए। तो जितनी भी लिविंग थिंग है उनके लिए ये तीनों जरूरी है और ये सब मिलकर जलमंडल, थल मंडल, वायुमंडल और सारे जीव मिलकर क्या बना रहे हैं, जीव मंडल को बनाते हैं और जीव मंडल के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है इस पार्ट चैप्टर का। सजीव जीव मंडल के जैविक घटक है। अब ये जो हमारा जीव मंडल है इसमें दो कैटेगरी है जिसके बारे में हमने बात की थी। एक होते हैं अजैविक, जिसको हम बोलते हैं नॉन बायोटिक, और इसी का दूसरा नाम क्या है, एबायोटिक भी है, एबायोटिक। ऐसे ही एक होता है जैविक घटक। अगर आपसे पूछ ले कि पृथ्वी के कौन-कौन से घटक हैं या हमारे पर्यावरण के कौन-कौन से घटक हैं, तो ये दो घटक हैं, जैविक घटक और अजैविक घटक। अजैविक घटक में कौन आ रहा है, सारी निर्जीव वस्तुएँ, जैसे हवा, पानी, ये सब निर्जीव है, ठीक है, स्थल, ये सब निर्जीव है। और जैविक घटक में कौन आ रहे हैं भाई, जितनी भी लिविंग चीजें हैं, सजीव। अब वो पेड़ पौधे भी हो सकते हैं, है ना, ट्री भी है वो, ट्री मतलब सारे प्लांट्स, ट्री तो नहीं प्लांट बोल देती हूँ, सब आ जाएँगे प्लांट के अंदर, प्लांट और फिर सारे एनिमल्स, जंतु, ठीक है। तो जो सजीव है वो क्या बना रहे हैं, हमारा जैविक घटक बनाते हैं। जबकि जितनी भी निर्जीव वस्तुएँ हैं जैसे वायु, जल, मृदा, ये सब कैसे हैं, निर्जीव घटक है। निर्जीव घटक को ही हम क्या बोलते हैं, अजैविक घटक भी बोलते हैं। तो निर्जीव घटक का ही दूसरा नाम क्या है, अजैविक घटक। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अच्छा, अब क्या है वायु, और हमें इन सारे जितने भी अजैविक घटक है, पहले हम वायु के बारे में पढ़ेंगे, फिर जल के बारे में, फिर मृदा के बारे में, और ऐसे फिर हम आगे पढ़ते जाएँगे। फिर से मैं एक बार बोलती हूँ कि हम जब कोई One Shot करते हैं तो वो बहुत One Shot होता है, वो भाई पूरे चैप्टर जो हमने 20, 25, 12, 15 लेक्चर में पढ़ाया होता है उसको शॉर्ट करके पढ़ाते हैं, ठीक है, इतना डिटेल नहीं होता। अगर आपको डिटेल क्लासेस देखनी है तो डिटेल क्लासेस आप शुरू से देखिए। One Shot तो एक रिवीजन की तरह होता है कि भाई हमने पूरा डिटेल लेक्चर देख लिया है तो अब उस लेक्चर को अलग-अलग नहीं देख पा रहे हैं तो भाई एक बार One Shot देख लेते हैं तो हमारा एक रिवीजन हो जाएगा। तो डिटेल क्लासेस भी देखें अगर आपके पास टाइम है, वैसे तो आपने देखी होंगी। सबसे पहले बात करते हैं हम वायु की। तो भाई हमारी वायु क्या काम आ रही है, तो हम कह रहे हैं कि वायु में हमारे पास देखो क्या क्या है, एक तो नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है और जल है। ये सभी को पता होगा कि वायु के घटक क्या है। ये वायु के घटक हैं। वायु में क्या क्या होता है हमारे पास, वायु में हमारे पास नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है और जलवाष्प या मिश्रण भी है। अभी कितनी कितनी क्या है, तो मैंने आपको बताया था 78% हमारे पास नाइट्रोजन है, 21% हमारे पास ऑक्सीजन है, 0.03% हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड है और बाकी बचा हुआ 0.01% जितना भी बचा वो सब क्या है हमारे पास, गैसें हैं, मिश्रण है, जलवाष्प है, मॉइस्चर है। शुक्र और मंगल जैसे ग्रहों में जहां पे कोई जीवन संभव नहीं है, वायुमंडल मुख्य घटक कार्बन डाइऑक्साइड होती है। ये क्वेश्चन भी है, हमने किया है, क्योंकि One Shot में हम क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे, ठीक है, उसके लिए आपको डिटेल क्लास ही देखनी पड़ेगी। जो भी एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर है, बुक के पीछे वाले, बुक के बीच वाले, सब हमने किए हैं, सब यहीं से सॉल्व हो जाते हैं। तो हमें मंगल और बाकी जो ग्रह है, शुक्र ग्रह है, उस पर जीवन संभव क्यों नहीं है? क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन नहीं है, पानी नहीं है, है ना, वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड है। दूसरा, वहां का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है हमारे कंपैरिजन में, पृथ्वी के कंपैरिजन में। नेक्स्ट पे बात करें तो हमारे पास देखो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड की मैंने कहा 0.03% है, तो ये कह रहा है 1% से भी बहुत कम है भाई, 0.03% तो 1% से कम ही होता है, ठीक है, तो 1% से भी कम हमारे पास क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। लेकिन ये कार्बन डाइऑक्साइड हमारे काम आती है, है ना, ये पृथ्वी पर कुछ काम आ रही है, ऐसे नहीं है। अगर आप सोचो कि जब कार्बन डाइऑक्साइड, आपने सुना होगा है ना, कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए हानिकारक होती है अगर इससे बढ़ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम पृथ्वी से कार्बन डाइऑक्साइड गायब कर देंगे तो भी हम जिंदा नहीं रह पाएंगे। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड से ही पौधे खाना बनाते हैं और उन्हीं पौधों को फिर हम खा रहे हैं, तो हमारा तो दाना पानी रुक जाएगा ना बच्चों। तो फिर इसीलिए भाई दो विधियों से ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो स्थिर होती है। स्थिर होती का मतलब क्या है? स्थिर होती का मतलब ये है कि भाई ये कार्बन डाइऑक्साइड तो वायु में फैली हुई है, हमें दिख थोड़ी ना रही है, लेकिन हमें ये चाहिए, इसका जो कार्बन है, कार्बन डाइऑक्साइड का जो कार्बन है वो हमें चाहिए, हमारे लिए जरूरी है, पौधों को भी चाहिए। तो उस वायु से कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे जीवों के अंदर लाया जाता है, उसको हम कह रहे हैं स्थिरीकरण, यानी कि स्थिरता। तो भाई दो हमारे पास प्रोसेस है। सबसे पहले तो जो मैंने एग्जांपल दिया, हरे पौधे क्या करते हैं? हरे पौधे, हरे पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं, ठीक है, और प्रकाश संश्लेषण में वो क्या करते हैं, सूर्य की किरणों से क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ग्लूकोज बना लेते हैं। अब ये ग्लूकोज क्या है? ये पौधों का खाना है, ठीक है, पौधों का भोजन है, पौधों का भोजन है। वैसे क्या होता है ग्लूकोज? ग्लूकोज एक कार्बोहाइड्रेट होता है। सुना है कार्बोहाइड्रेट के बारे में? हमारे खाने में कार्बोहाइड्रेट होनी चाहिए। ये जो गेहूं, ये चना, ये आलू, ये सब खाते हो आप, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट होती है, वो पौधों से प्राप्त होते हैं हमें, तो उसमें भी कार्बोहाइड्रेट होती है। अभी क्या है, ये कार्बोहाइड्रेट बनती है, कैसे बनती है? तो हमें पता है कि पौधे क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, CO2, है ना, केमिस्ट्री वाले चैप्टर पढ़े होंगे। CO2 होती है और पानी, पानी कहाँ से लेते हैं पौधे? जड़ों में से लेते हैं। जड़ों में से लेके ये क्या बना लेते हैं, ग्लूकोज बना लेते हैं। आपको ग्लूकोज का फॉर्मूला याद नहीं करना क्योंकि आप class 9th में हो, आपके इतना काम का नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ, C six H twelve O six होता है, ठीक है, अगर कोई लिखना ही चाहता है तो।
दूसरे हैं हमारे पास पानी में रहने वाले। नहीं, ये पौधे तो हरे हैं, सनलाइट का यूज कर रहे हैं। अब कुछ पानी में भी रहते हैं पौधे, है ना, पौधे सिर्फ धरती पे थोड़ी ना रहते हैं, जमीन पे, पानी में भी देखिए ना आपने शैवाल वेवाल बहुत सारे पौधे, चैप्टर पढ़ के आए हैं हम, क्लासिफिकेशन वाला, वर्गीकरण वाला, One Shot भी आया हुआ है उसका। तो भाई जो समुद्र में रहने वाले जीव हैं वो भी यही करते हैं, जो पौधे हैं और कुछ जंतु भी, जैसे सूक्ष्म जीव है, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, ये सब क्या करते हैं, ये भी प्रकाश की उपस्थिति में पानी के अंदर रह के प्रकाश संश्लेषण करते हैं। पर इनको भी क्या चाहिए, इनको चाहिए कार्बोहाइड्रेट, तो ये भी कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं, सी ओ टू यूज करते हैं। प्लस ये क्या करते हैं, इनका जो शरीर होता है, कई बार हमने वो पढ़े थे ना, आपने पढ़े सीप पढ़ी थी हमने क्लासिफिकेशन के अंदर, वर्गीकरण के अंदर, जो मोलस्का के प्राणी होते हैं वो सीप जैसे होते हैं, है ना, उनका जो कवच होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का कठोर बना होता है। तो भाई इनको ये समुद्री जल में घुले हुए कार्बोनेट से अपने कवच बनाते हैं, ठीक है। तो इन कवचों के रूप में भी ये कार्बन डाइऑक्साइड काम में चाहिए उनको, चाहिए बनाने के लिए, क्योंकि कार्बोनेट कैसे बनता है, कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या होता है, सी ओ थ्री, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट तो सी ए सी ओ थ्री ऐसे होता है ना, ये कार्बोनेट है। तो भाई कार्बोनेट के लिए कार्बन तो चाहिए ना, तो ये कार्बन कहाँ से लेंगे भाई, वही सी ओ टू ही है हमारे पास एक स्रोत करने का, ठीक है। अब जलवायु के नियंत्रण में वायुमंडल की क्या भूमिका है भाई, ये तो बातें हो गई सांस लेने की, खाना बनाने की, हमारे सांस लेने के लिए भी जरूरी है ना, श्वसन कैसे करोगे, ये ये भी हमने पढ़ा था, अभी तो हम One Shot कर रहे हैं तो बहुत सारी चीजें इसमें मिस है। लेकिन हमने क्या बात की थी कि जो हम श्वसन करते हैं, श्वसन की प्रक्रिया में भी हमें चाहिए भाई वायु चाहिए ना, ऑक्सीजन। अभी नीचे हम नाइट्रोजन स्थिरीकरण की बात करेंगे, तब भी हम बात करेंगे नाइट्रोजन चक्र चलाएंगे कि पौधों को नाइट्रोजन भी चाहिए, ऑक्सीजन भी चाहिए, हमें चाहिए श्वसन, ठीक है। तो ये सारी चीजें। अब जलवायु के नियंत्रण में वायु कैसे हमारे लिए हेल्पफुल है, तो उसके बात करनी है हमें कि वायुमंडल में औसत तापमान दिन के समय और यहाँ तक कि पूरे वर्ष भर लगभग नियत रहता है। हमारा जो टेम्परेचर है दिन का, वो देखना आप, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, जैसे सर्दियां हैं तो उसका एक फिक्स सा दिन में टेम्परेचर रहता है, ऐसा नहीं है रात को आप देखोगे सर्दियां चल रही है अभी, रात में और सुबह बहुत ज्यादा ठंड होती है, बीच का जो समय होता है वो थोड़ा सा गर्माहट वाला होता है। ऐसा ही गर्मियों में होता है, गर्मियों की सुबह और शाम भी ठंडी होती है, लेकिन बीच का समय भयंकर तपरा होता है। तो कुछ नियत से हमारा ये समय रहता है। और ऐसा क्यों होता है, वायु की वजह से। वायु में दिन में तापमान अचानक बढ़ने से रोकता है और वायुमंडल जो है हमारा क्या कर रहा है, रोक रहा है। रात के समय उष्मा को बाहरी अंतरिक्ष में जाने की दर से दर को भी कम कर देता है। जो हमारा वायुमंडल बना हुआ है ये सूर्य से आने वाली किरणों को, देखो अगर हमारा वायुमंडल नहीं होगा ना तो हमारी पृथ्वी और गर्म हो जाएगी, क्योंकि सूर्य की किरणें डायरेक्ट हमारे पृथ्वी पे गिरेगी। लेकिन ये वायु की परत होने की वजह से जो सूर्य से आने वाली किरणें हैं वो पृथ्वी पर इतना प्रकोप से नहीं गिर पाती है, तो हमारे पृथ्वी का टेम्परेचर थोड़ा सा मेंटेन रहता है। गर्म होती है लेकिन एक्सेसिव गर्म नहीं होती, ठीक है। तो ये बाहरी अंतरिक्ष में जाने से भी रोकती है। कैसे रोकती है? देखो ये हमारी पृथ्वी है, है ना, ये वायुमंडल है। अब देखो यहाँ से आती है प्रकाश की किरणें, ये आ गई दिन के समय सारी प्रकाश की किरणें आ गई। अब क्या होता है, अगर मान लो कि प्रकाश की किरणें जैसी स्पीड से आ रही है वैसी स्पीड से चली जाए, ऐसे चली जाए सारी किरणें, तो भाई हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर रात को बिल्कुल गिर जाएगा। हम कह रहे हैं ना कि रात को थोड़ा ठंडा हो जाता है, वो थोड़ा नहीं माइनस में चला जाएगा। लेकिन हमारी ये जो वायुमंडल है ये ऐसा होने से रोकता है। कैसे रोकता है कि मान लो यहाँ पे छह किरणें आई थी, ऐसा हम समझ रहे हैं, जरूरी नहीं है छह किरणें आए, करोड़ों किरणें आ रही है, पर हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं कि मान लो यहाँ पे छह किरणें आई थी, तो हमारा वायुमंडल क्या करता है, ये जो हमारा वायुमंडल है ये वाला लाइन वाला, ये क्या करता है कि कुछ को जाने दे रहा है। देखो छह, ये पांच थी, पांच में से तीन चली गई, दो नहीं गई, वो यहीं पे टकरा के वायुमंडल इसको यहीं पे रोक लेगा, ऐसे ऐसे रोक लेगा, बाहर जाने नहीं देगा। बाहर जाने नहीं देगा तो वो जो किरणों की हीट है, जो उष्मा है, वो पृथ्वी के आसपास के वायु को गर्म करके रखेगी, तो हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर एकदम कम नहीं हो जाएगा, ठीक है। यही बात ये कह रहा है, ठीक है, दर को रोकता है। चंद्रमा के बारे में सोचते हैं तो पृथ्वी से लगभग उतनी ही दूरी पर है जितना कि पृथ्वी है, लेकिन चंद्रमा पे हम नहीं रह पाते, चंद्रमा का टेम्परेचर बहुत गर्म है क्योंकि वहां पे क्या नहीं है, वहां पे वायुमंडल नहीं है। ये क्वेश्चन भी था, हमने किया था, है ना, वायुमंडल नहीं है वहां पे चंद्रमा पे, इसीलिए वहां पे ठंडा हो जाता है बहुत टेम्परेचर, क्योंकि सूर्य की किरणें टकराती है चली जाती है, टकराती है चली जाती है, गर्म रख ही नहीं पाती उसको। इसके बावजूद चंद्रमा की सतह जहां वायुमंडल नहीं है पर जो टेम्परेचर है वो कितना रहता है, 190 डिग्री से 110 डिग्री पर। पूछा हुआ है ये क्वेश्चन कि चंद्रमा पर टेम्परेचर इतना कम क्यों रहता है, क्योंकि वहां पे वायुमंडल नहीं है। वायु की गति और पवनें, अब वायु की बात हो गई, वायु जब बहती है तो हम उसे क्या कहते हैं, पवन कहते हैं। लेकिन वायु जब बहती है और रहती है किसी भी जगह पे तो गर्म और ठंडी कैसे हो जाती है, तो भाई सूर्य की किरणों की वजह से होती है। लेकिन क्या ये हमेशा गर्म और हमेशा ठंडी रहती है? नहीं, ऐसा नहीं है। ये डिपेंड करता है कि समय कैसा चल रहा है, दिन का समय है, रात का समय है। और क्या जल, जल के ऊपर जो वायु है वो भी उतनी ही गर्म होती है और थल के ऊपर जो वायु है वो भी उतनी ही गर्म रहती है, ऐसा भी नहीं है। दोनों के टेम्परेचर में भी फर्क होता है। हर हम दिन के समय गर्मी के बाद शाम को बहने वाली ठंडी समीर से राहत महसूस करते हैं। होता है ऐसा गर्मी के दिनों में। अभी मैंने कहा कि सुबह वाली हवा जो होती है वो ठंडी होती है गर्मी के दिनों की, रात वाली भी थोड़ी ठंडी होती है, दिन में बहुत गर्म होती है।
और जो लोग पानी के आसपास रहते हैं वो इस चीज को ज्यादा नोटिस करते हो कि पानी के आसपास ठंडा रहता है टेम्परेचर, है ना। पानी के आसपास अगर हम रहते हैं तो हमें ज्यादा गर्मी नहीं लगती। ऐसा क्यों होता है? उसके कारण है। दो तरह से हम इसे देखते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं समीर। स्थल और जल के बीच जो समीर है या जो हवा है, समीर क्या होता है भाई? हवा को ही कह रहे हैं। ठंडी हवा जो बहती है, हवा जो बहती है उसे हम क्या कह देते हैं? समीर कह देते हैं। कभी-कभी कई दिनों तक अधिक गर्म मौसम के पश्चात बारिश भी हो जाती है। जहाँ हम बोलते हैं ना इस बार बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है तो इस बार बहुत ज्यादा बारिश होगी, ऐसा भी होता है। वो हम बारिश का जब हम कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तब बात करेंगे। अब क्या बात करनी है, हमारे वायुमंडल में हवा गर्म होने और जलवाष्प के बनने का परिणाम है। ये जो वर्षा हो रही है ये क्यों हो रही है? जलवाष्प के बनने के कारण। जलवाष्प जीवित प्राणियों के क्रियाकलापों और जल के गर्म होने का भी कारण बनती है, ठीक है। स्थलीय भाग और जलीय भाग से होने वाले विकिरणों के परावर्तन और पुनः विकिरणों के कारण वायुमंडल गर्म हो जाता है। अभी मैंने कहा सूर्य की किरणें आ रही है, वापस जा रही है, आ रही है, जो भी प्रोसेस चल रहा है उससे हमारे पृथ्वी के चारों तरफ की जो वायु है वो गर्म और ठंडी होती रहती है। गर्म कब होती है? दिन के समय। गर्म होने पर वायु में संवहन धाराएं उत्पन्न होती है। अब जब भी कोई वायु गर्म होती है, एयर, तो वो एक जगह नहीं टिकती। जब भी कोई चीज गर्म होती है, गर्म होने का मतलब क्या है? उसका ताप बढ़ रहा है। और बच्चों हम फिजिक्स में पढ़ते हैं कि कोई भी चीज में अगर उष्मा है, ताप है, तो वो क्या होगा? उसके अंदर एनर्जी होती है, ऊर्जा होती है। तो जब भी किसी वायु क्या है, वायु कणों के रूप में है, अगर हम उसको थोड़ा सा केमिस्ट्री से रिलेट करें तो आप ये समझते हो कि हर चीज कणों से बनी हुई है, छोटे-छोटे कणों से। वायु में भी छोटे-छोटे कण हैं, गैस के कण हैं, धूल के कण हैं। तो भाई जब इनको ये गर्म हो जाते हैं तो ये क्या होती है, उष्मा मिल जाती है, तो ये एक जगह से इधर जगह भागने लगते हैं। जैसे हमें गर्मी लगती है तो हम हाय बहुत गर्मी है भागो ऐसे करते हैं ना, ऐसे ये कण भी एक जगह से दूसरी जगह भागने लगते हैं। अब ये जो वायु के कण इधर से उधर भाग रहे हैं ना, उन्हीं को हम क्या कह रहे हैं, संवहन धाराएं कह रहे हैं कि हमारी ये वायु है, ये ऐसे घूमेगी। देखो ये वायु के कण हैं, अब ये वायु के कण देखो ऐसे घूमेंगे, इधर से इधर घूम रहा है, ये ऐसे घूम रहा है, ये ऐसे घूम रहा है, ऐसे घूम रहा है, ऐसे। तो देखो धारा जैसा बन रहा है ये, जैसे लहरें बहती हैं, धारा बहती हैं, वैसे बह रहा है। इसलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, संवहन धाराएं कह रहे हैं। संवहन धाराएं समझ में आया? अब चलें, अब क्या होता है कि जब वायु स्थल और जल के विकिरणों के कारण गर्म होती है तो यह ऊपर उठ जाती है। जब वायु गर्म हो जाती है, जैसे कोई भी जल है या थल है, मान लो ये थल है, लैंड है, इसके आसपास वायु थी, ये वायु के कण है, ठीक है, इस पे सूरज की किरणें गिरी तो ये गर्म हो गई। अब जब मैंने कहा ये गर्म होगी तो ये इधर उधर भागेगी, संवहन धारा उत्पन्न करेगी। अब ये भाग के जाएगी कहाँ, तो ये भाग के ऊपर उठ जाती है, इसके कण ऊपर जाने लग जाएंगे, ऐसे ये ऊपर की तरफ गति करेंगे। ऐसा कहना चाह रहा है कि जब वायु गर्म होती है तो ये ऊपर की तरफ गति करती है।
चूंकि जल की अपेक्षा स्थल जल्दी गर्म होता है, हमें एक बात क्या ध्यान रखनी है कि जो जल है, जो जल है वो थल की अपेक्षा जल्दी गर्म होता है, पानी जल्दी गर्म हो जाएगा, और जो लैंड है, जो पत्थर है, जो रोड है, वो देर से गर्म होती है। आप नोटिस किया होगा आपने ये चीजें। अभी आप, मैं आपको बोलूं कि गैस पे पानी गर्म करके लाओ, तो आप एक बर्तन लोगे, उसमें पानी डालोगे, दो पाँच मिनट में पानी गर्म हो जाएगा। मैं आपको एक बड़ा सा टाइल दूं, पत्थर दूं, कहूँ इसको गर्म करके लाओ, तो उसको कम से कम पंद्रह बीस पच्चीस मिनट लगेंगे टाइल को अच्छे से गर्म होने में। उसके कंपैरिजन में पानी तो उबल के उड़ भी जाएगा। तो पानी जल्दी गर्म हो जाता है किसके कंपैरिजन में, पत्थर या स्थल के कंपैरिजन में। या ये बात ध्यान रखनी है, इस पर सवाल आएगा, पूछ सकते हैं। अब देखो हमारे पास दो चीजें हैं, ये मान लो हमारा स्थल है, लैंड है ये, ठीक है, और ये जल है, ये जल बना देते हैं। तो वायु तो दोनों जगह है, यहाँ पे भी वायु है, यहाँ पे भी वायु है, ठीक है। तो दोनों पे जब सूरज की किरणें गिरेगी तो दोनों ही गर्म होंगे, दोनों ही गर्म होंगे। लेकिन हमने क्या कहा कि भाई पानी जो है, जो जल है, वो जल्दी गर्म हो जाता है। अब ये जल्दी गर्म हो जाता है तो इसके ऊपर की वायु भी जल्दी गर्म हो जाएगी, ये भी आप फील कर सकते हो। वही बर्तन लो, पानी गर्म करो, गर्म करते हुए पानी के ऊपर हाथ रखोगे तो आपको गर्माहट फील होगी। सर्दियों में ऐसा करते हैं ना हम, सब्जी वब्जी बन रही है तो हाथ उसके ऊपर ऐसे भाप के ऊपर रखते हैं, थोड़े से हाथ ठंडे हो जाए। अभी उसी जगह आप एक पत्थर ले आओ, बड़ा सा टाइल है ना, जिसको आप कहते हो फर्श, वो रख दो गैस पे, रखते रहो हाथ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो पत्थर गर्म होने में बहुत टाइम लगेगा, तब तक आपके हाथों को गर्माहट नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि भाई पानी जल्दी गर्म हुआ तो उसके ऊपर की वायु भी गर्म हो गई, तभी तो हमें गर्माहट फील हो रही है। पत्थर में ऐसा नहीं होता, जो स्थल थोड़ा टाइम लगाएगा। आप टाइल रखते ही उसके ऊपर आपको गर्म गर्म हवा महसूस नहीं होगी, पानी में जल्दी हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी वायु गर्म हो रही है, यहाँ पे भी गर्म हो रही है, लेकिन क्या होगा, जो जल्दी गर्म होगा, हमने कहा वायु तो वही गर्म होते ही भागने लग जाती है ऊपर की तरफ, तो देखो इसकी वायु जल्दी भागेगी ऊपर क्योंकि ये जल्दी गर्म होता है, इसकी वायु देर से भागेगी ऊपर की तरफ, संवहन धाराएं देर से चलेंगी, ठीक है। यही बोल रहा है कि जल के ऊपर की वायु की अपेक्षा तेजी से गर्म हो जाती है। अच्छा मैं उल्टा बोल रही हूँ, जल के ऊपर की वायु देर से गर्म हो रही है ना, मैंने थोड़ा सा गड़बड़ कर दी इधर, ये देर से हो रही है और ये जल्दी हो रही है, सॉरी बच्चों थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई मैं, ठीक है। तो भाई ये जल्दी हो रही है तो इसकी वायु जल्दी भाग जाएगी, और ये देर से गर्म हो रहा है तो देर से भागेगी इसकी वायु, ठीक है, समझ गए।
इसीलिए अगर हम तटीय क्षेत्रों में दिन में देखते हैं, अगर आप तटीय तटीय क्षेत्र क्या होते हैं, ऐसे एरिया जहां पे आसपास पानी होता है, है ना, कोस्टल रीजन, सोशल में पढ़ते हो भाई, हमारे वो नीचे वाले जो क्षेत्र है ना भारत के, जैसे पश्चिम बंगाल है, गोवा है, जहाँ पे पानी बहुत होता है, तो उनमें दो कंडीशन हमें देखनी है। पहला, दिन के समय क्या होता है और रात के समय क्या होता है। जब हम तटीय क्षेत्रों में दिन के समय बात करते हैं तो भाई दिन के समय सनलाइट आ रही होती है, क्या होगा, सनलाइट आ रही होती है तो हम देखेंगे कि जो हमारा लैंड है, जो हमारी लैंड है उसकी धरती जल्दी गर्म हो जाएगी, तो उसके ऊपर की हवा भी गर्म हो जाएगी। ठीक है, अभी वो पानी वाला कॉन्सेप्ट भूल जाओ, वो मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई थी इधर। ठीक है, अभी क्या है, जो लैंड है वो क्या हो गई है, गर्म हो गई, तो उसकी हवा ऊपर वाली भी गर्म हो जाएगी, गर्म हो जाएगी तो वो जल्दी से ऊपर भाग जाएगी। ठीक, ऐसा ही पानी के ऊपर जो समुद्र है आसपास का, उसका पानी देर से गर्म हो रहा है, सूरज की रोशनी, गैस वाली चीज अलग है, लेकिन भाई सूरज की रोशनी से जल जो है वो देर से गर्म हो रहा है, तो जल जो है वो गर्म होने में टाइम लगाता है। अच्छा ऐसा क्यों होता है इसको भी समझो भाई, जल जो है ना वो वैसे हिलता रहता है, बहता रहता है, तो वो गर्म होता है फिर हिल जाता है तो ठंडा हो जाता है। लैंड एक जगह फिक्स रहती है तो जल्दी गर्म हो जाती है, पानी क्या बहता रहता है ना तो जल्दी गर्म नहीं हो पाता नदी के अंदर। ठीक है, बर्तन के अंदर तो जल्दी हो जाएगा, वो तो सही कॉन्सेप्ट है। हम बात कर रहे हैं अभी समुद्र की। तो पानी क्या है, समुद्र का खुला रहता है, ऐसे हिलता रहता है, ऊ, ऊ, तो ज्यादा टाइम लगाता है गर्म होने के अंदर। अभी स्थल के ऊपर की वायु तेजी से गर्म होकर ऊपर उठना शुरू कर देती है, ये वायु उठ गई, ऊपर चली गई। ठीक है, यहाँ पे मैं डायग्राम्स के थ्रू समझा देती हूँ। ये देखो, ये हमारा लैंड है, ये लैंड बना रही हूँ, ठीक है, और ये हमारा है पानी, जिसको अभी मैं ब्लू बना रही हूँ, ये ब्लू बना देते हैं पानी, आज ब्लू है पानी पानी पानी, गाना सुना है। ठीक है, अभी क्या है, यहाँ की हवा गर्म हो गई, ऊपर उठ गई, वायु ऊपर उठ गई, ये ऊपर चली गई। यहाँ पे अभी गर्म नहीं हुआ है काम, धीरे धीरे हो रहा है, थोड़ी थोड़ी उठ रही है, है ना, थोड़ी थोड़ी उठ रही है भाई, पानी धीरे धीरे गर्म हो रहा है। अब जब ये वायु ऊपर चली जाती है तो देखो वायु जो होती है ना, हम बोलते हैं कि वायु की जगह कभी खाली नहीं रहती, अगर कोई जगह से वायु निकल गई है तो उसकी जगह दूसरी वायु आ जाती है, ये कॉन्सेप्ट है। कभी भी ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहां पे वायु नहीं होती, सिवाय हम लेबोरेटरी के अंदर इसको करेंगे तब। ठीक है, तो अभी देखो यहाँ की हवा जो थी, इस वाले एरिया की हवा वो ऊपर चली गई, तो यहाँ जगह खाली हो गई, तो अब यहाँ पे किसी वायु को आना पड़ेगा, तो ये कौन सी वायु आएगी, ये वायु आएगी यहाँ वाली, गर्म वायु ऊपर चली गई तो यहाँ वाली वायु अभी गर्म नहीं हुई है, थोड़ी थोड़ी इसके कंपैरिजन में कम गर्म है, तो ये वायु इधर चली जाती है यहाँ पे। तो समुद्र की वायु जो है, समुद्र के ऊपर की वायु, वो लैंड की वायु की तरफ चली जाती है। तो दिन के समय क्या होता है, आपको ध्यान रखना है कि दिन के समय, रीजन ये रहा और लॉजिक क्या आया इससे, दिन के समय तटीय क्षेत्रों में स्थल जल्दी गर्म हो जाता है, जिससे उसकी वायु ऊपर चली जाती है। वायु के ऊपर जाने की वजह से यहाँ पे कैसा दाब बन जाता है, यहाँ पे निम्न दाब का क्षेत्र बन जाता है। निम्न दाब क्या होता है भाई, दाब कम है यहाँ पे, दाब समझते हो, फिजिक्स विजिक्स पढ़ी है थोड़ी बहुत, है ना, प्रेशर, दाब कम हो जाता है यहाँ पे, निम्न दाब बन जाता है। इसके कंपैरिजन में अगर हम जल को देखेंगे तो यहाँ पे दाब ज्यादा है, क्योंकि यहाँ पे पानी अभी गर्म नहीं हुआ, दाब अधिक होता है। और दाब या कोई भी चीज होती है उसकी खासियत होती है कि वो अपने अधिक से कम की तरफ जाती है, ठीक है, तो ये अधिक से कम की तरफ चला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो है दाब, अधिक दाब से निम्न दाब की तरफ वायु गति करेगी। तो अगर आपसे पूछ ले कि दिन के समय तटीय क्षेत्रों में हवा कैसे बहती है, तो आप क्या बोलोगे, समुद्र से स्थल की तरफ बहती है, ठीक है, यही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो वायु ऊपर उठ गई, कम दाब का क्षेत्र बन गया, समुद्र के ऊपर की वायु कम दाब वाले क्षेत्र की ओर बह जाती है, इसीलिए एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में वायु की गति पवनों का निर्माण करती है। और दिन के समय, ये रही वो लाइन जो आपको याद करनी है कि दिन के समय जो हवा की दिशा होती है या वायु की दिशा होती है वो कैसी होती है, समुद्र से स्थल की तरफ होती है, ठीक है, समुद्र से स्थल की तरफ होती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है दिन के समय। और क्यों होती है उसका रीजन हमने ऊपर लिखा हुआ है, पढ़ा भी। रात के समय क्या होगा, उल्टा सिस्टम। अब क्या होता है, जैसे जल देर से ठंडा हो, देर से गर्म हो रहा है, वैसे ही जल देर से ठंडा होता है। अब जो चीज लेट ही शुरू हुई है तो वो लेट ही खत्म होगी, ये तो पता है। तो जल जो है वो देर से गर्म हो रहा है तो ठंडा भी देर से होता है, ठीक है, ऐसा होता है। आप जाओ गर्मी के अंदर, आप देखोगे कि लैंड जल्दी जो है क्या हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी, जो पानी है वो धीरे धीरे ठंडा होगा। रात के समय स्थल और समुद्र दोनों ठंडे होने लगते हैं, क्योंकि स्थल की अपेक्षा जल धीरे ठंडा होता है। जल को टाइम लगेगा भाई, वो कह रहा है मैं गर्म ही लेट हुआ था तो मैं ठंडा भी लेट होऊँगा। तो अभी सेम कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं हम वापस। ये रही हमारी लैंड, ठीक है, और ये रहा हमारा पानी। अब समय कैसा हो गया है, रात का समय हो गया है, सूर्य की किरणें नहीं आ रही तो सब कुछ ठंडा हो रहा है, पानी भी ठंडा हो रहा है लेकिन ये धीरे ठंडा हो रहा है, और लैंड जल्दी हो जाएगी क्योंकि जल्दी गर्म हो गई थी।
अब, अब अगर हम कंपैरिजन करें तो भाई मान लो हम ऐसा मान लेते हैं थल पूरा ठंडा हो गया, धीरे धीरे हो रहा, हो रहा है, लेकिन जल्दी ठंडा हो रहा है, लेकिन पूरा ठंडा हो गया, तो भाई इसके ऊपर की वायु कैसी होगी? ठंडी होगी। इसके ऊपर की वायु कैसी होगी? ठंडी वायु होगी। अब यहाँ पे अभी भी गर्म है तो इसके ऊपर की वायु कैसी होगी? गर्म। गर्म होगी तो वो ऊपर चली जाएगी, क्योंकि गर्म वायु तो ऊपर ही जाती है। ये तो हमने पढ़ लिया कि वायु अगर गर्म है तो वो ऊपर जाएगी। अब वापस यहाँ पे क्या होगा? अब यहाँ की वायु ऊपर चली गई है तो यहाँ पे कैसा क्षेत्र बन जाएगा? निम्न दाब का क्षेत्र बन जाएगा। तो अब निम्न दाब का बन गया तो हवा आनी पड़ेगी, हवा को लेके आना पड़ेगा। अब हवा कहाँ से आएगी? भाई स्थल से आएगी, और रास्ता ही क्या है? तो अब हवा ऐसे जाएगी, उच्च से निम्न की ओर जाएगी। तो रात के समय क्या होता है? रात के समय उल्टा सिस्टम हो जाता है, स्थल से समुद्र की तरफ हवा जाएगी। ठीक है, रात के समय हवा की दिशा स्थल से समुद्र की ओर है। कारण वही है, बस उसका उल्टा करना है हमें। समझ गए? अब वर्षा की बात कर लेते हैं, वर्षा कैसे होती है? तो भाई वर्षा कैसे होती है तो हमें बचपन से आपने वो जल चक्र तो पढ़ा ही है। पहले जल जो है वो गर्म होता है, गर्म होता है तो भाई वाष्प बनती है। ठीक है, जलीय भाग गर्म होने लग जाता है और बहुत बड़ी संख्या में क्या बन जाती है? वाष्प बन जाती है। ये जल गर्म हो रहा है, इससे वाष्प बन गई, भाप बन गई। जल वाष्प का मतलब भाप बन गई, वायु में प्रवाहित होने लग जाती है, वायु में चली गई। जल वाष्प की कुछ मात्रा विभिन्न जैविक प्रक्रियाओं के कारण वायुमंडल में चली जाती है। यह वायु भी गर्म हो जाती है और गर्म वायु अपने जलवाष्प को लेकर ऊपर की ओर उठ जाती है। साथ में भाई पानी, पानी गर्म हो रहा है तो हवा भी ऊपर जाएगी और उसकी जलवाष्प भी ऊपर जाएगी, दोनों ऊपर जाएंगे। हवा तो जा ही रही है ऊपर, साथ में जलवाष्प भी जाएगी। अच्छा, जलवाष्प सबको पता है ना, मॉइस्चर, पानी की भाप जिसको हम कहते हैं, वो भी ऊपर जा रहा है। अब ऊपर जाके क्या होगा? वायुमंडल के ऊपर की ओर जाते हैं, फैलती है तथा ठंडी हो जाती है। फिर क्या हो गई? ठंडी हो जाती है। अब देखो यहाँ से ऊपर से जलवाष्प नीचे जाती है तो धीरे धीरे टेम्परेचर जो है, जैसे जैसे हम हाइट पे जाते हैं टेम्परेचर कम होता जाता है, ठीक है, तापमान घटता जाता है। तो ऊपर तापमान कम होता है तो आपको पता है कि भाप ऊपर जाती है तो ठंडी हो जाती है, तो भाप ऊपर जाती है तो ठंडी हो जाएगी। अब ठंडी हो जाएगी तो क्या बन जाएगी? ठंडी होने के कारण हवा में उपस्थित जलवाष्प छोटी छोटी जल बूंदें बना लेती है, छोटे छोटे ड्रॉपलेट बना लेगी, ऐसे जल की बूंदें बना लेंगी। अब ये जल की बूंदें ऐसे लटकी रहेंगी हवा के अंदर, हमें दिखती नहीं है लेकिन लटकी हुई है। कब तक? जब तक उनका वजन बहुत ज्यादा नहीं हो जाता। बढ़ती जाएंगी, बढ़ती जाएगी, जल की बूंदें बढ़ती जाएंगी। इस, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं हम? सघनता कहते हैं। अब क्या होता है, यदि कुछ कण नाभिक की तरह कार्य कर लें तो अपने चारों ओर बूंदों का जमा कर लेते हैं। अब ये नाभिक क्या होता है, मैंने समझाया था क्लास के अंदर कि भाई ये जल की बूंदें ऊपर चली गई, ऊपर क्या है, बहुत सारे मिट्टी के कण भी हैं, गैसें भी हैं, वायु के अंदर तो बहुत सारी चीजें हैं। तो भाई यहाँ पे जो है ये मिट्टी के कुछ कण हैं, ये कैसे काम करेंगे, नाभिक की तरह काम करेंगे। मिट्टी के कण, जल की बूंदें। अब ये बूंदें क्या होंगी, यहाँ पे एकत्रित हो जाएगी ऐसे ऐसे, और एकत्रित होके बड़ी बूंदों का निर्माण कर लेगी। अब बड़ी बूंदें बनाएंगी तो भार भी बढ़ जाएगा, फिर एक ना एक दिन वो क्या हो जाएंगी, जब बहुत ज्यादा बूंदें हो जाएंगी तो वो नीचे बरसने लग जाएंगी, टपकने लग जाएंगी। सामान्यतः वायु में उपस्थित धूल के कण और दूसरे निलंबित कण नाभिक के रूप में कार्य करते हैं। यही बोला मैंने, नाभिक कौन बनाएगा, धूल के कण या निलंबित कण। निलंबित कण क्या होते हैं, वही जो वायु के अंदर घूम रहे हैं, लटके हुए हैं। जल की बूंदें निर्मित हो जाती है, फिर ये बड़ी हो जाएंगी और बूंदें भारी हो जाएंगी और वर्षा के रूप में नीचे गिर जाती है। इस पे क्वेश्चन आता है वर्षा कैसे होती है, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखें, क्वेश्चन है भी सही एनसीईआरटी में। कभी-कभी जब वायु का तापमान काफी कम हो जाता है तो इसे तब ये हिमवृष्टि या ओलों के रूप में अवक्षेपित हो जाती है। अब सर्दी का समय है, है ना, टेम्परेचर बहुत कम हो गया, तापमान माइनस दो माइनस तीन हो गया, तो ऊपर जो जल की बूंदें थी, जो बड़ी-बड़ी बूंदें बना के रखी थी हमने, वो जम जाती है। जम जाएंगी तो भार और बढ़ जाएगा, पानी के कंपैरिजन में भी बर्फ का वेट और ज्यादा हो जाएगा, तो वो बर्फ नीचे गिरने लग जाता है। इसको हम बर्फ को और क्या बोलते हैं, हिम। तो भाई बर्फ की बारिश होने लग जाती है, जिसको हम कहते हैं ओले गिरना। वर्षा का पैटर्न पवनों के पैटर्न पर निर्भर करता है और भारत के बहुत बड़े भाग में अधिकतर वर्षा दक्षिण पश्चिमी उत्तर पश्चिमी मानसून के कारण होती है। इस पे भी क्वेश्चन है कि, कि किस मानसून से हमारे देश के अंदर बारिश होती है, तो भाई दक्षिण पश्चिम और उत्तर पश्चिमी मानसून के कारण, ठीक है। और ये हवा पे डिपेंड करता है, क्योंकि बादल जो है वो हवा से ही इधर उधर जाते हैं बारिश की बूंदों को लेकर। अब है वायु प्रदूषण, ये बात हो गई वायु की। लेकिन इस वायु जो हम कह रहे हैं कि वायुमंडल हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है, इससे हमें इतनी सारी गैसेस मिल रही है, इतनी सारी चीजें मिल रही है, लेकिन हमने इसका क्या कर रखा है, हमने इसका बेड़ा गर्क कर रखा है। हमने हमारी हरकतों की वजह से वायु को दूषित कर रखा है। कैसी हरकतें कर रखी है, बहुत सारी है। वायु प्रदूषण होता क्या है बच्चों, सबसे पहले परिभाषा लिखेंगे हम वायु प्रदूषण की, जो मैंने आपको एनसीईआरटी में लिख के, एनसीईआरटी में नहीं लिखी हुई है, मैंने आपको लिखवाई थी, फिर से एक बार लिखवा देती हूँ। वायु प्रदूषण क्या लिखवाई थी, और मैंने कहा था यही परिभाषा सब में अप्लाई करनी है आपको। वायु में, वायु के भौतिक व रासायनिक संगठन में ऐसे परिवर्तन जो जीवों के लिए या सजीवों के लिए हानिकारक हैं, वायु प्रदूषण कहलाता है। अच्छा बच्चों, ये परिभाषा देखो मैंने जब क्लास में लिखवाई होगी तो हो सकता है थोड़ी सी अलग हो, क्योंकि मैं रटती नहीं हूँ ना, मेरे पास मेरे पास तो समझ है, हम यही करते हैं, जब हमारे अंदर कोई चीज़ समझ में आ जाती है तो हम उसको अपने शब्दों में लिखते हैं। तो भाई हो सकता है थोड़ा बहुत एक दो शब्दों का चेंज हो, है ना, तो ये नहीं कि वो वाली गलत थी ये वाली सही है, उसको मिटा के ये लिख दे, सब सही है, वो भी सही थी ये भी सही है, ठीक है, क्योंकि मैं ऐसे रटा नहीं है और ऐसी आदत आपको भी डालनी है, रटना नहीं किसी चीज को, समझ के करो। अब क्या है हमारे पास जीवाश्म। अब ये वायु प्रदूषण होता कैसे? देखो वायु का जो संगठन है, क्या संगठन था भाई, 98% हमारे पास नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है। इसमें अगर कोई भी चेंज हो जाए, मान लो नाइट्रोजन बढ़ गई, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ गई, ऑक्सीजन कम हो गई, तो ये वायु प्रदूषण है, क्योंकि ये हमारे लिए नुकसानदायक है। अब ये वायु प्रदूषण हो कैसे रहा है, तो इसके बहुत सारे रीजन है। सबसे पहला रीजन है जीवाश्म ईंधन। जीवाश्म ईंधन मतलब फॉसिल फ्यूल, जैसे कोयला, पेट्रोल, है ना, डीजल, जिससे हम वाहन चलाते हैं, तो इनसे बहुत हानिकारक गैसेस निकलती है, जैसे कि सल्फर निकलती है, नाइट्रोजन निकलती है, है ना, ये पदार्थ निकलते हैं। अब ये जो पदार्थ है ये वायु में जाके क्या करते हैं, वायु में मिल जाते हैं, तो भाई उनकी मात्रा बढ़ जाएगी, नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाएगी, सल्फर की मात्रा बढ़ जाएगी। अब अब ये मत बोलना मैम वायुमंडल में तो सल्फर होती नहीं है, नहीं होती है, लेकिन जाएगी तो नुकसान पहुंचाएगी। और हमने वो जो 0.01% लिखा था उसमें सल्फर भी तो होती होगी कुछ मात्रा में, तो भाई सल्फर भी इसके लिए साथ जलती है और नाइट्रोजन और सल्फर के विभिन्न ऑक्साइड उत्पन्न करते हैं। अब जब हम कोई ईंधन जलाते हैं तो ये नाइट्रोजन और सल्फर डल के नाइट्रोजन के ऑक्साइड बना लेते हैं, जिसको नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, ऐसे बना लेते हैं, ऑक्साइड्स बना लेते हैं इनके, और ये भी वायु के लिए नुकसानदायक होते हैं। इन गैसों में केवल सांस के रूप में लेना ही खतरनाक नहीं होता, बल्कि वर्षा के जल के रूप में भी यह अम्लीय वर्षा, ये भी मैंने बताया था पहले। अब ये दोनों यहाँ पे है, हवा के अंदर घूम रहे हैं, है ना, ये हमारे लिए विलन की तरह है। जब बारिश होती है तो ये बारिश के साथ, बारिश क्या होती है, पानी, पानी मतलब H2O, ठीक है, पानी का क्या है फॉर्मूला? H2O। अब ये पानी के साथ मिलके क्या बना लेते हैं? अम्ल बना लेते हैं। अब आप बोलोगे मैम अम्ल कैसे बनाते हैं? तो देखो H2SO4 जो होता है ना, वो हमारी SO2 के साथ या SO4 के साथ मिलके क्या बना लेता है? H2SO4 बना लेता है। अब इसको बैलेंस करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, ऐसे मत बोलना मैम ये संतुलित नहीं है, हम सिर्फ बायो पढ़ रहे हैं और बायो में अभी हमें ये संतुलन नहीं देखना है, हमें सिर्फ बताना है, आपको समझाने के लिए बना रही हूँ कि ऐसे ये, ये क्या है, ये पता है आपको कौन है? ये सल्फ्यूरिक एसिड है, ये अम्ल है और ये इतना खतरनाक होता है हमारी स्किन को जला देता है। अगर लैब में आपके ऊपर गिर जाए ना, स्किन जल जाती है। अब लैब में कभी जाओगे पर वहां पे क्या मिक्सचर करके रखते हैं इसको, प्योर नहीं रखते, और इसीलिए नहीं रखते कि अगर आपकी स्किन पे या उंगली पे लग गया तो जल जाएगी। जो प्योर होता है वो बहुत डेंजरस होता है। अब सोचो ये बारिश के रूप में गिर रहा है तो हमारे नुकसान नहीं हो जाएगा, हमें दूसरे जीवों को, है ना, जैसे ताजमहल वगैरह है वो गल रहे हैं। तो ये अम्लीय वर्षा क्या है कि सल्फर और नाइट्रोजन के जो ऑक्साइड होते हैं, सुन लो, पूछ सकते हैं अम्लीय वर्षा क्या होती है। सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स पानी के साथ या जल के साथ मिलके अम्लीय लवणों का निर्माण कर देते हैं या अम्ल का निर्माण कर लेते हैं, जैसे सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। नाइट्रोजन से नाइट्रिक एसिड बन जाएगा, नाइट्रिक एसिड का निर्माण करते हैं। जब ये बारिश के रूप में धरती पर गिरते हैं तो इसे हम अम्लीय वर्षा कहते हैं। हो सकता है आपसे पूछ लें। ईंधनों दहनों से निलंबित कणों की मात्रा बढ़ जाती है। वही जो भी आप जलाओगे, कुछ जला रहे हो, कुछ कर रहे हो, तो सबकी मात्रा जो है वो कहाँ जा रही है? वायुमंडल में जा रही है। ये निलंबित कण बिना जले कार्बन और पदार्थ हो सकते हैं जिन्हें हाइड्रोकार्बन भी कहते हैं। अब कई बार मान लो कोई चीज जलती है, कुछ आधी अधूरी जलती है, तो आधी अधूरी जले हुए कण भी वायुमंडल में चले जाते हैं। उसमें क्या होती है? मेनली हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं भाई? जो हाइड्रोजन और कार्बन से बनते हैं उनको हाइड्रोकार्बन कहते हैं, ठीक है। इन सभी प्रदूषणों की अधिक मात्रा उपस्थित दृश्यता को कम करती है, विशेषतः सर्दी के मौसम में जब जल के साथ वायु संघनित हो जाती है तो कोहरा बन जाता है। इसका खतरनाक रूप हमें कब देखने को मिलेगा? दिल्ली के अंदर। दिल्ली में आप देखते हो न्यूज वगैरह, बोलते हैं दिन के समय भी दिखता नहीं है वहां पे कुछ। क्यों? क्योंकि बहुत सारा पॉल्यूशन है, गाड़ियों का धुआं, सब कुछ है। फिर अगर बारिश का टाइम होता है तो बारिश में मॉइस्चर भी आ जाता है, पानी है ना, जो हवा होती है उसके अंदर जलवाष्प आ जाती है, तो ये पॉल्यूशन और जलवाष्प मिलके कोहरा बना देते हैं, धूम बना देते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं? स्मॉग। तो स्मॉग बढ़ जाती है, जिसकी वजह से बहुत पास खड़ा इंसान भी दिखाई नहीं देता दिल्ली के अंदर, ऐसे विजिबिलिटी बहुत कम हो जाती है, उसको बोलते हैं कोहरा जमना या धूम जमना। इन पदार्थों में वायु के सांस लेने से कैंसर, हृदय रोग, एलर्जी, ऐसी कई चीजें हमें क्या हो जाती है, बीमारियां हो जाती है, कुछ लोगों की मृत्यु हो जाती है, कैंसर, फेफड़े काम करना बंद कर दे। तो वायु में उपस्थित ये हानिकारक पदार्थ क्या है? वायु प्रदूषण कहते हैं। अब वायु की बात हो गई, अब हम बात करेंगे जल की।
वायु का हमने पूरा काम कर लिया। अब जल की बात करते हैं तो जितनी जब वायु जरूरी है उतना ही जल जरूरी है। सबसे पहले तो बात वही कि पौधे भी अपना खाना बना रहे हैं तो खाली कार्बन डाइऑक्साइड तो चाहिए नहीं, उनको भूमि से क्या करना पड़ेगा, पानी भी लेना पड़ेगा। तो हमारे पास कितना परसेंट, अभी हमने बोला कि वैसे तो देखो सत्तर परसेंट बोलते हैं, है ना, सत्तर से सेवेंटी फाइव परसेंट, हमें एनसीईआरटी में सेवेंटी फाइव दे रखा है इसलिए, बाकी सत्तर परसेंट हम बोलते हैं कि हमारी पृथ्वी पे पानी ही पानी है। तो भाई बड़े भाग पे उपस्थित है जल, और इसमें भी कई जीव रह रहे हैं, बहुत सारे जीव भी रह रहे हैं, और इसी से वाष्प बन के वायुमंडल में जाती है, बादल बनते हैं, बिना जल के तो बादल भी नहीं बनेंगे, तो जलवाष्प के रूप में वायुमंडल में भी एकत्रित रहता है जल। ठीक है, पृथ्वी की सतह पर पाया जाने वाला अधिकतर जल समुद्र और महासागरों में है। सबसे ज्यादा खारा पानी है हमारे पास, जिसको खारा पानी कहते हैं। मीठा या शुद्ध पानी तो कम ही है। किस फॉर्म में है वो? बर्फ के रूप में। हिमालय में जो बर्फ जमी हुई है ना, वो सारा खारा पानी नहीं है, वो कैसा पानी है? शुद्ध पानी है। बर्फ से ढके पहाड़, ये सब शुद्ध जल के स्रोत है। यही बह के नदियों में आता है और फिर नदियों से हम तक पहुंचता है। भूमिगत जल नदियां, झील, तालाब जल का भी शुद्ध रूप है। जो हम अंडरग्राउंड पानी निकालते हैं, भूमिगत जल मतलब जमीन के अंदर से कुएं खोद के, हेडपंप खोद के, वो पानी भी कैसा होता है? शुद्ध होता है। अब जल का महत्व क्या है? भाई जल के महत्व समझाने की जरूरत है आपको। बहुत सारे खाना पीना, कपड़े धोना, पौधे अपना खाना बना रहे हैं, पीने के लिए, सब चीजों के लिए जल बहुत जरूरी है। हमारी जो कोशिकाएं हैं बिना जल के सूख जाएंगी, है ना, झुर्रियां पड़ने लग जाएगी, सेल्स के अंदर बूढ़ी हो जाएंगी बेचारी। सभी प्रतिक्रियाएं जो हमारे शरीर की कोशिकाओं के अंदर होती है वो घुले जल में होती है। हमारी कोशिका है ना, उसके अंदर भी तो जल है भाई, ये केंद्रक है, बाकी कोशिकांग है, लेकिन जल भी तो है, सबसे ज्यादा तो जल ही है, सब जगह जल है। शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में पदार्थों का संवहन घुली हुई अवस्था में मिलता है। हमारे रक्त में जो खून है उसमें भी पानी है। खून में क्या है? कुछ पानी भी है, कुछ मिनरल्स भी है, डब्ल्यूबीसी भी है, आरबीसी भी है, बहुत कुछ है, लेकिन पानी भी है। तो हर जगह पानी है। जीवित प्राणी जीवित रहने के लिए अपने शरीर में जल की मात्रा को संतुलितता बनाए रखते हैं। स्थलीय पौधे को जीवित रहने के लिए शुद्ध जल की आवश्यकता होती है। क्यों? स्थलीय पौधों, स्थलीय जीवों को क्यों जरूरत है पीने के लिए? वही मैंने कहा कोशिका को भी चाहिए सारी प्रक्रियाएं करने के लिए, क्योंकि खारे जल में नमक की अधिक मात्रा होने के कारण जीवों का शरीर उसे सहन नहीं कर सकता। खारा पानी नहीं पी सकते आप, एक तो टेस्ट की वजह से, मान लो पी भी लिया तो आपका शरीर में प्रॉब्लम होने लग जाएगी, क्योंकि आपके शरीर को इतनी आदत नहीं है खारा पानी पीने की। आपको उल्टी हो जाएगी, डायरिया हो जाएगा, है ना, हो सकता है कुछ बीमारियां भी हो जाती है, फ्लोरोसिस हो जाता है। कुछ गांव आपने देखे हो जहाँ पे खारा पानी आता है, वहाँ पे उनकी हड्डियों में दिक्कतें होने लग जाती है, है ना, कुबड़ापन भी आ जाता है। ऐसे कुबड़ापन समझते हो, ऐसे झुक जाते हैं बचपन में ही बच्चे जो है वो ऐसे झुके हुए, ऐसे हड्डियां वड्डियों की दिक्कतें होने लग जाती है।
प्राणियों पौधों पर पृथ्वी जीवित रहने के लिए उपलब्धि के स्रोत हैं, पौधों के लिए भी चाहिए। कारक जैसे तापमान, मिट्टी की प्रकृति महत्वपूर्ण है। पानी के बिना भाई मिट्टी की प्रकृति भी खाली सूखी मिट्टी क्या कर लोगे, ठीक है। तापमान, हमारा जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करने में भी जैसे वायु उपयोगी है वैसे जल भी है। जल वायु के अंदर जलवाष्प होती है तो टेम्परेचर ठंडा रहता है। अगर वायु ऐसी गर्म लू चलती है गर्मी के अंदर, उसमें पानी ही नहीं होता तो ऐसी गर्म गर्म हवाएं चलती है, तो पानी तापमान को भी मेंटेन करता है। जल एक महत्वपूर्ण संपदा है और जीवन स्थल पर निर्धारित होती है। ये सब हमने करा है, इसलिए इसको शॉर्ट शॉर्ट में कर रहे हैं। परिभाषा क्या दे सकते हो जल प्रदूषण की, जैसे वायु प्रदूषण की दी थी। जल के सेम चीज, जल के भौतिक लिख लोगे बच्चों, भौतिक व रासायनिक संगठन में ऐसा परिवर्तन परिवर्तन जो सजीवों के लिए हानिकारक हो, सजीवों के लिए हानिकारक हो, फिर जल प्रदूषण कहलाता है। सबकी परिभाषा ऐसे ही बनानी है, मैंने क्लास में भी बोला था, ठीक है। कारण क्या है, तो सबसे पहला है जलाशय में अनैच्छिक पदार्थों का मिलना। पानी के अंदर भाई आप प्लास्टिक डाल रहे हो, कचरा डाल रहे हो, मिट्टी डाल रहे हो, गंदे कपड़े डाल रहे हो, तो ये सब क्या करेंगे, जल प्रदूषण को फैलाएंगे। कागज उद्योग है, विषैले पदार्थ हैं फैक्ट्रियों से निकले हुए। फिर दूसरा है इच्छित पदार्थों को जल वाष्प से हटाना। अब जल है उसकी कुछ क्वालिटीज है कि जल में मिनरल्स होने चाहिए, आयंस होने चाहिए, तभी हमें पानी चाहिए। अगर आप उसमें से आयंस ही निकाल दोगे जो है, जैसे कि जल के अध्ययन सोडियम, पोटेशियम, ये आयंस होते हैं, क्लोराइड आयंस हैं कम मात्रा में, तो आप क्या करो उसको निकाल दोगे तो फिर जल की वैल्यू ही क्या रह जाएगी, ठीक है। तो भाई आवश्यक आयनों को अगर आप बाहर निकाल दोगे, मान लो H2 है, जल क्या है H2 है, इसमें से ऑक्सीजन ही निकाल दी तो क्या काम का जल भाई चाहिए क्यों? जो जल के अंदर जो जीव रह रहे हैं उनको ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है, पानी से। पानी में ऑक्सीजन निकाल दी तो वो जीव तो मर जाएंगे। तो आवश्यक चीजें भी नहीं निकालनी आपको। तापमान में परिवर्तन करके, मान लो जल को आपने उबाल दिया, बहुत गर्म कर दिया, तो गर्म करने से भी उसके आयंस जो होंगे वो खराब हो जाएंगे, टूट जाएंगे, डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, ठीक है। और तापमान भी अचानक बढ़ने या घटने से जलाशय के जो जीव हैं वो भी मर जाएंगे। पानी को बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा तो उसकी मछलियां वछलियां सब मर जाएंगी। अब नेक्स्ट है मृदा में खनिज की प्रचुरता। भाई पानी है तो पानी के साथ मिनरल्स भी है, ऐसे ही मृदा के अंदर भी क्या होती है, खनिज की प्रचुरता होती है। मिट्टी पे आ गए हैं, अब हम बात कर रहे हैं मिट्टी की। तो एक क्षेत्र में जीवन की विविधता को निर्धारित करने के लिए महत्वपूर्ण संपदा क्या है, मिट्टी। मृदा की बात शुरू कर रहे हैं हम, पानी हो गया, वायु हो गई, अब मृदा की बात कर रहे हैं।
मिट्टी से क्या है भाई, मिट्टी में खनिज है, मिट्टी की जो ऊपरी परत है उसको क्या कहते हैं, भूपृष्ठ कहते हैं, जो ऊपर वाली लेयर है जिसपे आप बोते हो अनाज वगैरह, ठीक है। इस परत पे पाए जाने वाले खनिज जीवों को विभिन्न प्रकार के पालन पोषण करने वाले तत्व मिलते हैं। इसमें बहुत सारे तत्व है जिसमें जीव भी रहते हैं, पौधे भी वही इन्हीं से मिनरल्स ले रहे हैं। हजारों लाखों वर्षों के लंबे समय अंतराल के पश्चात अंतराल में पृथ्वी की सतह या उसके समीप पाए जाने वाले पत्थर विभिन्न प्रकार के भौतिक, रासायनिक और कुछ जैविक प्रक्रमों में टूट जाते हैं और टूटने के बाद अंत में बचा महीन कण मृदा कहलाता है। ये प्रोसेस हमने समझा था क्लास के अंदर कि मिट्टी जो है वो इतनी आसानी से नहीं बनती। पहले बड़ी-बड़ी चट्टाने हैं, उस पर सूर्य की रोशनी पड़ती है, वो रोशनी से धीरे-धीरे चट्टान क्रैक आने लगता है, उस पर दरार आने लगती है, फिर चट्टान छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ती है, फिर और छोटे टुकड़ों में बनती है, रेती बनाती है, फिर और छोटे टुकड़ों में बढ़ती है, मिट्टी बनाती है। तो मिट्टी बनने में बहुत साल लगते हैं, हजारों से लाखों साल लग जाते हैं मिट्टी बनने के अंदर। और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, मृदीकरण कहते हैं, ठीक है। ये बात हमने देखी थी। सूर्य सबसे पहले इसके काम क्या है भाई, इस पे क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना। मिट्टी बनने की प्रक्रिया में कौन-कौन से कारक काम में आ रहे हैं, तो सबसे पहला तो सूर्य काम में आ रहा है, सूर्य से ही वो चट्टान पे क्रैक आएगा। सूर्य दिन के समय पत्थर को गर्म कर देता है जिससे प्रसारित हो जाता है, और रात के समय पत्थर ठंडा होता है। दिन के समय तो गर्म हो रहा है तो फैल रहा है, रात के समय सिकुड़ जाता है। तो ऐसे फैलने सिकुड़ने फैलने सिकुड़ने की वजह से वो उसमें क्या आ जाती है, दरार आ जाती है, संकुचित हो जाता है, क्योंकि पत्थर का प्रत्येक भाग असमान रूप से प्रसारित व संकुचित होता रहता है। अब क्या होता है, इस पत्थर में बाई चांस अगर ये नदी के किनारे है या बारिश हो रही है तो इस पत्थर के संकुचित और प्रकुंचित, संकुचित समझ गए, संकुचित ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होना, और जो प्रकुंचन है मतलब वापस उसका रिलैक्स होना। अब इसमें क्या होता है, जल मृदा के निर्माण में दो प्रकार से सहायता करता है। पहले तो सूर्य के ताप से बने पत्थरों की दरार में जल भर जाएगा। अब ये जो पत्थर में दरार बन गई है इसके अंदर पानी पहुंच जाएगा, या फिर जल क्या करता है, चट्टानों से टकरा टकरा के भी चट्टानों को क्या करता है, तोड़ देता है। आपने देखा पानी के आसपास की जो पेड़ पत्थर होते हैं उनका शेप अलग ही होता है, डिफरेंट यूनिक शेप होता है, ऐसे खुरदुरा नहीं होता, बिल्कुल स्मूथ स्मूथ से होते हैं। ऐसा क्यों होता है भाई, पानी टकरा टकरा के उनको गलाता है, तो पानी उसको मिट्टी चट्टानों को बहा के भी ले जाता है, प्लस चट्टानों के अंदर पानी भर जाता है दरार में, जो दरार इस वजह से बन गई थी उसमें भी सहायता करता है। यह जल के बाद में जम जाता है और दरार और अधिक चौड़ी हो जाती है। मान लो ये दरार में पानी भरा हुआ था, अब टेम्परेचर बहुत कम हो गया, पानी बर्फ बन गया, तो आपको पता है पानी के कंपैरिजन में बर्फ ज्यादा जगह घेरता है, तो ये बर्फ उस चट्टान को और दूर कर देता है जो दरार थी। ऐसे करते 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 वो दोनों चट्टानें अलग हो जाती हैं, पत्थर अलग हो जाता है। दोबारा बहता हुआ जल कठोर पत्थरों के बीच तोड़ फोड़ करता है, है ना। पानी जहां पे भी जाएगा ना, विनाश मतलब पत्थरों को तोड़ देगा। गति के साथ बहता है और जल प्राय अपने स्थान बड़े और छोटे पत्थरों को बहाकर ले जाता है। और क्या कारक है मिट्टी बनने के? वायु। इस पे क्वेश्चन है बच्चों, मिट्टी बनने की प्रक्रिया या मिट्टी बनने में कौन कौन से कारक सहायक है? तो फिर है वायु। वायु भी यही करती है। वायु क्या करती है? मान लो वो हमारी जो चट्टान थी, ठीक है, वो टूट के छोटे पत्थरों में रेती में बदल गई। अब वायु उस रेती को उड़ा के हवा चलेगी तेज, दूसरी जगह ले जाएगी, या मिट्टी को उड़ा के दूसरी जगह ले जाएगी। जिस प्रकार जल में पत्थर एक दूसरे से टकराने के कारण टूटते हैं, उसी प्रकार तेज हवाएं भी पत्थरों को तोड़ती है। जीव भी मृदा के बनने की प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। अच्छा, जीव भी करते हैं, कुछ जीव ऐसे होते हैं जैसे लाइकेन, मैंने आपको नाम बताया था, ये जहां पे भी उगते हैं ना, कुछ ऐसे अम्लीय पदार्थ का सिक्रीशन करते रहते हैं, स्रावित करते रहते हैं, जिससे चट्टानें गलती रहती हैं। अब गलेंगी तो वो क्या बनाएंगी? मिट्टी बनाएंगी, ठीक है। तो जीव भी सहायक होते हैं। तो ये क्वेश्चन बनता है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, है ना, ध्यान रखना है। मिट्टी बनने के लिए कारक, मिट्टी बनने के कारक। अब नेक्स्ट है ह्यूमस क्या होती है। तो मिट्टी की जो सबसे ऊपर की उपजाऊ परत होती है उसे हम क्या कहते हैं? ह्यूमस कहते हैं। ये तो हो गई इसकी परिभाषा। ये बनती कैसे है? ये ऐसे बनती है कि मिट्टी के ऊपर, मिट्टी के ऊपर पेड़ पौधे उगते हैं ना, पेड़ पौधे, जीव जंतु, तो ये क्या करते हैं, या तो पेड़ पौधे मर जाए, मृत हो जाए, या क्या हो जाए, जीव जंतु पॉटी करते हैं, सुसु करते हैं, तो उससे क्या होता है, मिट्टी के ऊपर की जो लेयर होती है उसमें खनिज पदार्थ मिलते रहते हैं। भाई पौधा जिस चीज से बना हुआ है, हम सब अलग-अलग, हम जो जितने भी सजीव हैं, हम कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कुछ मेटल्स हमारे अंदर रहते हैं। जब हम मरते हैं तो ये सब वापस मिट्टी में मिल जाते हैं। तो जब पौधे और जीव जंतु मरते हैं और मिट्टी के ऊपर की लेयर पे गिरेंगे, सड़ेंगे, तो सड़ के वो क्या बना लेते हैं, ह्यूमस बना लेते हैं। तो इसीलिए हम ऊपर वाली लेयर को क्या कहते हैं, ह्यूमस। मृदा एक मिश्रण है, इसमें विभिन्न आकार के छोटे टुकड़े, छोटे छोटे टुकड़े मिले होते हैं। इसमें सड़े गले जीवों के, ठीक है, मरे हुए जो सड़े गले जीव हैं, पौधे हैं, जीवों के टुकड़े भी होते हैं, जिसे ह्यूमस कहा जाता है। अकेले जीवों के टुकड़ों को नहीं, उसके साथ मिट्टी भी होनी चाहिए। इसलिए मैंने आपको सही परिभाषा बताई, ये तो आपकी बुक में दे रखी है, लेकिन सही परिभाषा क्या है जो मैं बोल रही हूँ। मिट्टी की सबसे ऊपर वह उपजाऊ परत जो सड़े गले जीवों और पौधों के सड़ने से बनती है, उसे हम क्या कहते हैं, ह्यूमस कहते हैं। ये परिभाषा आप लिखें।
इसके अतिरिक्त मिट्टी में विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव भी रहते हैं, बैक्टीरिया है, केचुआ है, ये सब मिट्टी के अंदर रहते हैं। मृदा के प्रकार का निर्णय उसमें उपस्थित पाए जाने वाले कणों के औसत आकार पर करता है। मृदा पढ़ी आपने, बहुत सारे प्रकार की होती है, बलुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी, काली मिट्टी, तो वो आ, सोशल में पढ़ते होगे आप, उनके कणों के आधार पे होती है। कण जितना बड़ा होता है उतना पानी ज्यादा अवशोषित करती है, ठीक है। हमें यहाँ पे प्रकार नहीं पढ़ने, हमें जस्ट बताना है ऐसे। मृदा के गुण को उसमें उपस्थित ह्यूमस की मात्रा, दूसरा किस पर डिपेंड करती है कि उसमें ह्यूमस कितना है। जितनी ज्यादा मिट्टी के अंदर ह्यूमस होती है वो उतनी ही ज्यादा उपजाऊ होती है। क्यों होती है भाई? मैंने कहा ना कि हम हम जो है वो किससे मिलके बने हुए हैं, हम कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, इन सबसे मिलके बने हुए हैं। तो हम जब मरते हैं तो ह्यूमस बन जाती है मिट्टी के अंदर। अब ये सारी चीजें मिट्टी के अंदर मिल गई तो पौधे इसको अच्छे से अवशोषित कर पाएंगे, जो नए पौधे उगेंगे, है ना, जो मिट्टी के अंदर उग रहे हैं, तो मिट्टी उतनी ही उपजाऊ बनती है। ह्यूमस की मात्रा और उसका आकार, ये दो चीजें मिट्टी को निर्धारित करता है कि मिट्टी कैसी है। मृदा की संरचना मुख्यतः कारक ह्यूमस, क्योंकि यह मृदा में सरंध्र बनाता है। सरंध्र का मतलब पोरस। मिट्टी जो होती है वो ऐसे हमें तो बहुत पास पास लगती है, लेकिन उसके बीच में गैप होता है जहां पे हवा भरी रहती है, तो उसको हम बोलते हैं सरंध्र, मतलब पोरस है, बिखरी बिखरी मिट्टी। वायु और जल को भूमि के अंदर जाने देती है। जगह होगी तो उसमें जल भी आसानी से जा पाएगा और वायु भी। खनिज पोषक तत्व जो उस मृदा में पाए जाते हैं वह उस पत्थरों पर निर्भर करते हैं जिससे मृदा बनती है। अब जिस चट्टान से, जिस पत्थर से मृदा बनी है, मिट्टी बनी है, उस पर भी डिपेंड करता है कि मिट्टी कैसी है। इसलिए तो अलग अलग प्रकार की है, बलुई, चिकनी, है ना, काली, ऐसे। इस प्रकार मृदा की ऊपरी परत में मृदा के कणों के अतिरिक्त ह्यूमस और सजीव उपस्थित होते हैं। मृदा के सबसे ऊपरी परत जिसको हम ह्यूमस कह रहे हैं, ठीक है, तो इसका और क्या नाम है, जहां पे ह्यूमस भी है और साथ में कौन है, सजीव भी है। सजीव कौन कौन से, कुछ बैक्टीरिया है, कुछ कीड़े हैं, कुछ केचुआ है, तो इसको क्या बोलते हैं, मृदा की ऊपरी परत कहते हैं। पूछ सकते हैं आपसे, मृदा की ऊपरी मृदा जिसको हम कह रहे हैं, ऊपरी मृदा क्या है, ये रही परिभाषा। ऊपरी मृदा की गुणवत्ता जो उस क्षेत्र की जैविकता को भी, जैव विविधता को भी निर्धारित करती है, है ना। जितनी अच्छी मिट्टी होगी उतने ही अच्छे उसमें फसल उगेगी, उतने ही अच्छे पेड़ पौधे होंगे। जितने अच्छे पेड़ पौधे होंगे वहां पे उतने सारे जीव जंतु भी हमें देखने को मिलेंगे, तो वो जैव विविधता को भी बढ़ाएगा। जैव विविधता क्या होती है, जीवों में वैरायटी, जीवों में विविधता, कि कितने प्रकार के जीव, पौधे, जंतु वहां पे पाए जा रहे हैं।
आधुनिक खेती में पीड़कनाशियों को उर्वरकों, अब हम इसको कैसे नुकसान करा रहे हैं? बहुत नुकसान करा रहे हैं हम। हम क्या करते हैं, अच्छी जो मृदा थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी की नहीं है, वहां पे अच्छी उपजाऊता नहीं आ रही, तो हम क्या करते हैं, पीड़कनाशी डालते हैं खेतों के अंदर, रासायनिक पदार्थ डालते हैं। इससे क्या हो रहा है, वहां पे जो जीव होते हैं सूक्ष्म जीव, वो मर जाते हैं। और सूक्ष्म जीव मर जाते हैं तो भाई जो हमारी मिट्टी थी वो उसका पुनर्चक्रण नहीं हो पाता। पुनर्चक्रण कैसे नहीं हो पाता? पुनर्चक्रण करते हैं, क्या करते हैं ये सूक्ष्म जीव, ये हम जो कह रहे थे ना पौधे जंतु मर जाते हैं, उनको सड़ाता कौन है? ये सूक्ष्म जीव सड़ाते हैं और ह्यूमस बनाते हैं, ठीक है। अब आपने रसायन डाले, छिड़काव किया कोई खेतों के अंदर, मिट्टी पे गिरा तो मिट्टी में ये सूक्ष्म जीव मर गए। अब सूक्ष्म जीव मर गए तो ये जो जीव है, ये जो ह्यूमस बन रही थी वो कौन बनाएगा? तो ये ह्यूमस बनाने का काम ही वो सूक्ष्म जीव कर रहे थे, केचुआ कर रहा था, उसी को मार दिया आपने, तो मिट्टी का आपने नुकसान कर दिया एक तरह से, ठीक है। ह्यूमस बनाने में सहायक भूमि में स्थित केचुओं को भी ये समाप्त कर देते थे। अगर संपोषणीय खेत नहीं किए जाएं तो उपजाऊ मृदा जल्द बंजर भूमि में परिवर्तित हो जाती है। अगर उसमें ह्यूमस नहीं बने मिट्टी तो धीरे धीरे क्या हो जाएगी, बंजर हो जाएगी। उपयोगी घटक का मृदा से हटाना और दूसरे हानिकारक पदार्थों को मृदा में मिलना जो कि मृदा की उर्वरता को प्रभावित करता है, उसे हम क्या कहते हैं, भूमि प्रदूषण कहते हैं। ये भूमि प्रदूषण की परिभाषा है। इसी को मृदा प्रदूषण भी कहते हैं। क्या है मृदा प्रदूषण? ये वाली भी लिख सकते हो, ये आपकी बुक में दी है। बाकी मैंने आपको एक परिभाषा बनाने का तरीका बता दिया, वैसी सेम सी है। देखो हानिकारक पदार्थ मिल रहे हैं और मृदा की उर्वरकता पे भी प्रभाव डाल रहे हैं, इससे मिट्टी दूषित हो गई है, इसलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, मृदा प्रदूषण या भूमि प्रदूषण। ठीक है, ये रही भूमि प्रदूषण उपयोगी घटकों का। फिर से एक बार मैंने यहाँ पे हेडिंग बना के लिख दी है, सेम परिभाषा है। अब हमें बात करनी है मृदा अपरदन की। मृदा अपरदन यानी कि सॉइल इरोजन, कि भाई मिट्टी जो है वो कई बार हवा से पानी से बह के एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है। तो जिस जगह से मिट्टी बह के जा रही है उसके ऊपर की परत ही जाती है, तो ऊपर की परत तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो ह्यूमस होती है, उसी से मिट्टी की गुणवत्ता निर्धारित होती है। तो इसे हम क्या कहते हैं, मृदा अपरदन। मिट्टी का जल या वायु की परिभाषा लिख सकते हैं आप, मिट्टी का जल या वायु की सहायता से एक जगह से दूसरी जगह तक बहकर चले जाना क्या कहलाता है, मृदा अपरदन कहलाता है। तो अब एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित हो रही है, अब उसका कारण कोई भी हो सकता है, वायु भी हो सकती है और जल भी हो सकता है, इससे मिट्टी को नुकसान होगा। मृदा के समस्त कणों के स्थानांतरित हो जाने पर कठोर पत्थर बच जाते हैं। देखा हो आपने कभी, आपके गांव में सड़क नहीं है किसी के, तो भाई जब बारिश का पानी आता है ना तो ऊपर की सारी मिट्टी बह जाती है और नीचे जो पत्थर होते हैं वो उभर के बाहर दिखने लग जाते हैं, तो ऊपर बाहर पत्थर आ जाते हैं। अब पत्थरों में पौधे थोड़ी ना उगते हैं। अगर मान लो ऐसा ही आपके खेत के साथ हो गया, या एक जमीन के साथ हो गया तो भाई पत्थर ही पत्थर आ गए, रेती रेती बच गई, मिट्टी तो सारी चली गई, अब उसमें कुछ उगेगा भी नहीं। संपूर्ण संपदा की हानि हो जाती है क्योंकि पत्थर पर उर्वरकता नगण्य होती है। उर्वरकता मतलब उपजाऊता, उपजाऊ नहीं है पत्थर, उस पर कुछ नहीं उग सकता, ठीक है। ये हमने एक एक्सपेरिमेंट भी किया था कि भाई पानी को अगर हम पौधे उगाएं, अच्छा हम मृदा प्रदूषण को कैसे रोक सकते हैं, तो हम कहते हैं पौधे लगा के रोक सकते हैं। तो हमने ये एक्सपेरिमेंट भी किया था मृदा अपरदन से बचाने का कि अगर हम पौधे वाली एक मिट्टी लगाएं और उस पर पानी बहाते हैं तो मिट्टी कम बह के आती है। लेकिन अगर हम एक साधारण मिट्टी ले लें जिस पे पौधे नहीं उगे हुए हैं और उस पर पानी डालते हैं तो सारी मिट्टी नीचे बह के आ जाती है। तो हमें क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाने हैं ताकि हम मृदा अपरदन को रोक पाए। क्यों रोक पाए? क्योंकि पौधे क्या करते हैं, मिट्टी को पकड़ के रखते हैं जड़ों से, तो मिट्टी बह के नहीं जाती। वनस्पति के लिए सहायक ऊपरी मृदा अपरदन प्रक्रिया में तीव्रता से हट जाती है। यह पहाड़ी और पर्वत वाले भागों में त्वरितता से होती है। इस पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मृदा अपरदन ज्यादा कहाँ होता है? पहाड़ी इलाकों में, क्योंकि ढलान होती है, ढलान होती है तो पानी बहुत स्पीड से आता है, जितना स्पीड से पानी आएगा मिट्टी को बहा ले जाएगा। अपरदन को रोकने के लिए कारण, इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है, है ना। मृदा अपरदन को कैसे रोकेंगे? सबसे पहले क्या करो, घास वनस्पति स्थल बढ़ाकर ऊपरी सतह पर मिट्टी जलवायु को बहाकर या उड़ाकर नहीं ले जा सकती। आप क्या करेंगे, घास उगाओ, वनस्पति उगाओ, जिससे कि वो मिट्टी को पकड़ के रखेंगे। वृक्षारोपण करो, ये भी आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद पशुओं का चारण कम करना है, एक ही एक जगह बार बार पशुओं को चराने नहीं ले जाना। बार बार चराने ले जाओगे तो भाई वो सारे पेड़ पौधे खा जाएंगे, पेड़ पौधे खा जाएंगे तो मृदा अपरदन भी बढ़ जाएगा। नदियों के किनारे मजबूत बांध बना लेना चाहिए। ऐसी नदी जो बहुत ज्यादा, जिसमें बारिश में पानी आने लग जाता है, बाढ़ आ जाती है, तो वहां पे हम क्या बना सकते हैं, बांध बना दो, डैम जिसको हम बोलते हैं, तो वो पानी को रोक लेगा, तो आगे पानी तेज बहाव से नहीं जाएगा और मिट्टी भी नहीं बहेगी। खेतों में समुचित जल की निकासी करनी चाहिए। वही आपके खेत है जैसे ये, है ना, यहाँ पे ऐसा होता है बारिश के दिनों में कि ऐसे पानी आता है बहुत ज्यादा, पानी बह रहा है ऐसे। आप क्या करो, उसका कोई कैनाल सिस्टम बना दो, ऐसे नाली बना दो यहाँ बीच में, या तो बीच में बना दो या साइड में ऐसी नाली बना दो, ऐसे यहीं से, तो ये जो पानी होगा ये ऐसे जाएगा, ऐसे साइड से, तो हमारा खेत जो है वो बच जाएगा, उसकी मिट्टी बह के नहीं जाएगी। सघन खेती करनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा उस पर पेड़ पौधे खेती करो ताकि पेड़ पौधे फसल जो भी उगाओगे तो उसे मृदा अपरदन रुका रहेगा। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, इसको ध्यान रखें। अब है जैव रासायनिक चक्रण क्या है, क्या है जैव रासायनिक चक्रण? अब ये तो हमने बात कर ली कि भाई हमारी वायु में ये ये सब चीजें हैं, जल में ये ये चीजें हैं और मिट्टी में ये ये चीजें हैं, लेकिन ये हमेशा कैसे रहती है? भाई चीजें तो खत्म हो जानी चाहिए।
वायु में नाइट्रोजन खत्म क्यों नहीं हो रही, ऑक्सीजन खत्म क्यों नहीं हो रही, कार्बन डाइऑक्साइड खत्म क्यों नहीं हो रही, मिट्टी के अंदर मिनरल्स खत्म क्यों नहीं हो रहे? तो इसका आंसर आपको थोड़ा थोड़ा पता होगा। क्यों पता है? क्योंकि मिट्टी में हमने देखा कि जो जीव जंतु है वो मर के वापस मिट्टी में ही मिलते हैं, तो मिट्टी को अपनी चीजें वापस मिल जाती है। पौधे ने जो मिट्टी से अवशोषित किया था, मरने के बाद वो वापस मिट्टी में मिल जाता है, तो मिट्टी में चक्रण हो जाता है। चक्रण मतलब साइकिल। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो आपने पढ़ा है वो है जल चक्रण का, वाटर साइकिल। काफी लोअर क्लासेस से आपको पढ़ाने लग जाते हैं कि जल कैसे कभी खत्म नहीं होता, क्योंकि उसका क्या चलता रहता है, जल चक्रण चलता रहता है, जिसको हम कहते हैं वाटर साइकिल। सबसे सिंपलेस्ट है इस चैप्टर के अंदर। लेकिन हमें कुछ और भी चक्रण पढ़ने हैं इसके अंदर। हमें नाइट्रोजन का चक्रण पढ़ना है, हमें कार्बन का चक्रण पढ़ना है, हमें फॉस्फोरस का भी है चक्रण, नाइट्रोजन का, तो ये सारे चक्रण हमें पढ़ने हैं, ऑक्सीजन का भी पढ़ना है। सब एक जैसे ही है, ज्यादा कोई अंतर नहीं है, इजी है। इसमें से एक पे आपके क्वेश्चन आ सकता है। सबसे पहले हम बात करेंगे क्या है, तो देखो जीव मंडल में जैविक और अजैविक घटकों के बीच सामंजस्य जीव मंडल को गतिशील व स्थिर बनाता है। जितने भी जैविक घटक हैं, जैविक मतलब जितने भी लिविंग थिंग है, और नॉन लिविंग हम ऊपर पढ़ के आए हैं, मृदा है ना, मिट्टी, जल, वायु, ये सारे, इनके बीच में एक संतुलन है जिसकी वजह से हमारा जैव मंडल चल रहा है। अगर इनमें से कोई भी ज्यादा या कोई भी कम हो गया तो भाई विनाश आ जाएगा पृथ्वी पर। ऐसा होता भी आप देख ही रहे हो, प्रकोप तो देख ही रहे हो, धीरे धीरे हमारी पृथ्वी जो है वो पॉल्यूशन और किसकी कैसे खराब होती जा रही है। तो इनमें स्थिरता होना जरूरी है, सब चीजें हमें टाइम पे मिलनी चाहिए। इस सामंजस्य के द्वारा जीव मंडल के विभिन्न घटकों के बीच पदार्थों और ऊर्जा का स्थानांतरण होता रहता है। भाई पदार्थ जाते भी हैं, वापस मिल भी जाते हैं, तो स्थानांतरण चलता रहता है, इसलिए बैलेंस बना हुआ है। इस इसको क्या कहते हैं, जैव रासायनिक चक्र कहते हैं। भाई जे जैव रासायनिक मतलब जितने भी रसायन हैं, हाइड्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन, जितने भी रसायन है उन सबका चक्रण चल रहा है, पानी, ठीक है, एक चक्रण, एक साइकिल चल रहा है। और उसमें सबसे इजीएस्ट हमें क्या बात करनी है, जल चक्र की। क्या है जल चक्र? भाई प्रक्रिया जिसके द्वारा जल और जलवाष्प बनता है और वर्षा के रूप में सतह पर गिरता है, फिर नदियों में समुद्र में पहुंचता है, इसे हम क्या कहते हैं, जल चक्रण कहते हैं। इसमें दो मेन चीजें होती है, एक तो वाष्पीकरण और दूसरा संघनन। कैसे होता है रफ में हम समझ सकते हैं इसको। जैसे कि ये हमारा पानी है, कोई भी तालाब है, नदी है, कुछ भी है, तो यहाँ से सबसे पहले क्या होगा, जल जलवाष्प बन के उड़ता है। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, इस प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। ये जलवाष्प बूंदों के रूप में हवा में रहता है। फिर हमने कहा ये जल की जो जलवाष्प की बूंदें हैं, ये बड़ी बूंदें बना लेती हैं, फिर लटकती रहती है। जब बहुत ज्यादा हो जाती है तो ये बारिश के रूप में ही नीचे गिर जाती है, वर्षा हो जाती है।
मिट्टी पे, मिट्टी में जल आ जाता है वापस, मिट्टी के अंदर। ये जल कौन अवशोषित कर लेते हैं? ये जल हमारे पौधे अवशोषित कर लेते हैं, ये पौधे अवशोषित कर लेते हैं जल को, है ना, नीचे जमीन से। और कुछ जीव होते हैं वो पानी पिएंगे, है ना, हम पानी पीते हैं, जंतु पानी पीते हैं, तो जंतु वंतु जो है वो पानी भी पी लेते हैं इससे। फिर क्या होता है, ये पौधे जो है इनमें भी वाष्पीकरण होता है, पता है ना आपको, पौधे की पत्तियों से धीरे धीरे पानी उड़ जाता है, पत्तियां थोड़ी सी देखा सुबह के समय गीली सी रहती है, वाष्पीकरण होता है तो पानी वापस वायु में चला जाता है। फिर कोई जीव मर जाता है, पौधे मर जाते हैं, तो इसमें जो जल है वो भी किसमें मिल जाएगा, वापस मिट्टी में मिल जाएगा। तो ये जो साइकिल है हमारा वो क्या कर चलता रहता है, चलता रहता है, जिसकी वजह से जल जो है वो कभी खत्म नहीं होता। इसे हम क्या कह रहे हैं, जलीय चक्र कह रहे हैं। ठीक, चले आगे। अब क्या है, हमें बात करनी है कि यह सारा जल चला जाता है, उसके बाद हमें पता करना है, जो क्वेश्चन है हमारी एनसीईआरटी के अंदर एक क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जल की कौन-कौन सी अवस्थाएं हैं। शायद बुक के बीच में हमने किया हुआ है, ये क्वेश्चन किया हुआ है कि जल चक्र में कौन-कौन सी अवस्थाएं आती है या जल की कौन सी अवस्था है। तो सबसे पहली तो द्रव्य अवस्था है, जहाँ पे जल पानी के रूप में, लिक्विड के रूप में रहता है, जैसे झीलों में, नदियों में, समुद्र में। उसके बाद गैसीय अवस्था है जिसमें जलवाष्प बन जाती है, है ना, पौधों से वाष्पीकरण हो जाता है, उसके द्वारा पत्तियों से वाष्पीकरण होता है और जल वाष्प बन जाता है। और तीसरी है ठोस अवस्था, ठीक है, उससे पहले बादल बनेंगे, जल वाष्प संघनन के रूप में बादलों के रूप में आता है। और फिर है ठोस अवस्था जिसमें बर्फबारी होती है, हमने देखा था ना जब ज्यादा ठंडक हो जाती है तो बर्फ के रूप में जो है पानी नीचे गिरने लग जाता है, जिसको बर्फबारी कहते हैं। तो ये तीन अवस्था है, इस पे क्वेश्चन है, बट बच्चों एनसीईआरटी के अंदर तो ध्यान रखना है। जल का महत्व क्या है ये बताने की जरूरत है क्या? सारा यहाँ पे लिखा हुआ है, जल से हम झरनों से मिलता है, हमें नलकूपों की मदद से सतह पर प्राप्त होता है, खाने से लेकर कपड़े धोने तक सब जगह जल ही जल है। जीवन की विभिन्न प्रक्रियाओं में, जीव जंतु, पौधे में, सब में हमें जल की आवश्यकता होती है। जल बहुत से पदार्थों को घुलाने में सक्षम होता है, बहुत सारी चीजें जल में घुल जाती है, है ना। खनिज लवण है, इसीलिए तो जल पीते हैं हम, क्योंकि उसमें खनिज लवण घुले हुए हैं, हमारे शरीर के लिए जरूरी है, ठीक है। इस प्रकार नदी में बहुत से पोषक तत्व सतह से समुद्र में ले जाते हैं और इनका उपयोग समुद्री जीव जंतु द्वारा किया जाता है। समुद्र के अंदर जो जीव जंतु है उनके लिए भी पानी जरूरी है, उनका तो घर ही वो है, हम तो फिर पीने के लिए यूज कर रहे हैं, वो तो रहते ही वहां है, उनका तो जीवन ही उन्हीं से शुरू होता है। अब है दूसरा चक्र, एक जल चक्र है, नाइट्रोजन चक्र है। इसमें से एक क्वेश्चन आपके आ सकता है, कोई भी एक चक्र को समझाने के लिए बोल सकता है, या तो जल चक्र बोल देगा या नाइट्रोजन चक्र बोल देगा। और ऐसे भी सवाल बन सकता है कि जैव रासायनिक चक्रण क्या है, किसी एक चक्र को समझाओ, तो फिर आपको सारे चक्र नहीं समझाने, आपको एक ही बताना है। ऐसा नहीं पूरा वहां पे लिखने बैठ जाओ, जल चक्र भी समझा रहे हो, नाइट्रोजन भी समझा रहे हो, एक ही समझाना है। या तो वो बता देगा कि कौन सा समझाना है, और नहीं बताएगा तो आप अपनी मर्जी से सिंपल वाला भी ले सकते हो, जल वाला, और, और कोई भी ले सकते हो। अब है नाइट्रोजन। तो भाई जल का तो हमने देख लिया कि जल कैसे साइकिल चल रहा है, जल का कैसे चक्रण हो रहा है, साइकिल का मतलब कैसे जल हमारे वापस बनता जा रहा है। ऐसे ही नाइट्रोजन कैसे बनती है, तो नाइट्रोजन का भी यही कॉन्सेप्ट है, सिमिलर सा, सबका सेम सेम सा है। हमारे पास हमने देखा कितनी नाइट्रोजन है वायुमंडल के अंदर, 98% नाइट्रोजन है। अब ये गैस जो जीवों के लिए आवश्यक है, बहुत सारे अणुओं जैसे प्रोटीन, न्यूक्लिक अम्ल, डीएनए, सब इसी से बनते हैं। हमारी जो कोशिका है, हमारा जो कोशिका है उसके अंदर हमने बात की थी, कोशिका के अंदर क्या होता है, कोशिका के अंदर डीएनए होता है और हमारे पास आरएनए भी होता है, है ना, डीएनए आरएनए इसकी बात की हुई है ना हमने सेल वाले चैप्टर के अंदर। हमारे पास प्रोटीन भी है, हमारे शरीर के अंदर प्रोटीन भी है, कुछ विटामिन भी है। सबको बनने के लिए नाइट्रोजन चाहिए, कार्बन भी चाहिए, हाइड्रोजन भी चाहिए, ऑक्सीजन भी चाहिए, लेकिन नाइट्रोजन भी चाहिए। तो भाई इसके बिना ये नहीं बनेंगे, तो सबसे जरूरी है भाई नाइट्रोजन। दूसरे जैविक जीविकों में पाया जाता है जैसे एल्कोलॉइड्स, नाइट्रोजन सभी प्रकार के जीवों में उपस्थित होता है। एल्कोलॉइड्स क्या होते हैं? एक पदार्थ है, अभी आपको पढ़ाया नहीं है, आपके सिलेबस में कभी आया नहीं है। पदार्थ होते हैं हमारे शरीर के अंदर और पेड़ों के अंदर भी पाए जाते हैं। अब इसका कैसे करें, तो नाइट्रोजन जीव द्रव में प्रोटीन का प्रमुख घटक है। तो भाई नाइट्रोजन को हमें क्या करना पड़ेगा, भाई रिसाइकल करना पड़ेगा। अगर हम बार बार वही नाइट्रोजन यूज करते रहे तो एक दिन तो नाइट्रोजन खत्म हो जाएगी। तो इसका साइकिल कैसे चल रहा है? साइकिल ऐसे चल रहा है कि पौधे क्या करते हैं, नाइट्रोजन का यूज करते हैं, लेकिन पौधे बेचारे बहुत शरीफ हैं, वो वायुमंडल से डायरेक्ट नाइट्रोजन नहीं ले पाते। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड तो वो ले लेते हैं रंध्र से, है ना, उनके अंदर स्टोमेटा होते हैं, रंध्र होते हैं, उससे कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं। नाइट्रोजन उनकी कैद में नहीं आती, नाइट्रोजन को वो नहीं ले पाते। तो अभी क्या करें, तो इनकी हेल्प करते हैं मिट्टी के अंदर रहने वाले कुछ बैक्टीरिया, जिसको हम बोलते हैं सूक्ष्म जीवी। इनका नाम है, एक फेमस नाम जो आपने सुना हो, राइजोपस, राइजोबियम और साइनोबैक्टीरिया। ये क्या करते हैं, ये ये करते हैं कि जैसे ये पौधा है, ठीक है, ये प्लांट है, ये ले नहीं पाता नाइट्रोजन को, इसकी जड़ें हैं। अब ये बैक्टीरिया कहाँ रहते हैं, ये मिट्टी के अंदर या इनकी जड़ों में भी रहते हैं। कुछ ऐसे पौधे हैं जैसे मटर है, लेग्यूमिनेसी कुल के पौधे, इनकी जड़ों में भी रहते हैं ये बैक्टीरिया। ये क्या करते हैं, जो हमारी नाइट्रोजन है ना, उसको नाइट्रोजन के यौगिकों में बदल देते हैं। अब ये तो प्योर नाइट्रोजन है N2, इससे कुछ कुछ बना देते हैं, जैसे अमोनिया बना दिया, नाइट्रेट बना दिया, ऐसे बना के मिट्टी के अंदर मिक्स कर लेते हैं। मिट्टी के अंदर आ जाने के बाद पौधों का काम आसान हो जाता है, पौधे मिट्टी से जड़ों से इनको अवशोषित कर लेते हैं, तो पौधों का तो लाइफ बन गई, काम हो गया उनका। तो ये कुछ बैक्टीरिया होते हैं। जंतु और पादप वायुमंडल नाइट्रोजन का सीधे उपयोग नहीं कर पाते, हम भी नहीं कर पाते हैं, हम पौधों को खाते हैं, ठीक है, इसीलिए इन्हें नाइट्रोजन युक्त यौगिकों में बदलना होता है। नाइट्रोजन युक्त यौगिक कभी बताया ना बेटा, ये रहे, ये नाइट्रोजन युक्त यौगिक है। आपको ये याद नहीं करना है कि N2 है, अमोनिया है, आप तो सिर्फ नाइट्रोजन युक्त यौगिक शब्द याद कर लो। नाइट्रोजन का स्थिरीकरण जैविक क्रिया द्वारा होता है, और ये जैविक क्रिया, जैविक क्रिया मतलब जीवों के द्वारा, कौन से जीव? बैक्टीरिया। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्या है, पहली परिभाषा मैंने क्लास के अंदर लिखवाई है, मैं अभी बोल देती हूँ। सूक्ष्म जीवों द्वारा वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन यौगिकों में बदलने की प्रक्रिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाती है। ठीक है, लिख लेंगे परिभाषा। चले नेक्स्ट पे चले भाई, जिसकी छूट गई है आगे पीछे फॉरवर्ड करके, है ना, आगे बढ़ा के पीछे बढ़ा के देख लेना। कुछ जीवों में कार्बनिक पदार्थ जैसे अमोनिया उत्पन्न करते हैं। अब ये नाइट्रोजनिक यौगिक अलग अलग है, अमोनिया भी है, नाइट्रेट भी है, तो इसके हिसाब से बैक्टीरिया भी अलग अलग है। कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो अमोनिया में बदलते हैं, तो उसको हम कह देते हैं कि अमोनीकरण कर रहे हैं। ठीक है, कुछ बैक्टीरिया कैसे होते हैं जो नाइट्रोजन को अमोनिया में बनाते हैं, ये अमोनिया है तो उसको अमोनीकरण कह देंगे। कुछ बैक्टीरिया ऐसे कौन कौन से, जैसे बेसिलस, रेसोमस, ये सारे आपको याद नहीं करने, इसमें से एक दो आप याद कर लो क्योंकि आपके एनसीईआरटी में दे रखे हैं। ठीक है, ये बैक्टीरिया के नाम है बच्चों, ये सारे, ये अमोनिया उत्पन्न करते हैं, ये रहा अमोनिया का फॉर्मूला। ठीक है, इसलिए इनको अमोनीकरण कहते हैं। अब कुछ ऐसे बैक्टीरिया है जो क्या करते हैं, इस अमोनिया को भी बदल देते हैं। उन्होंने अमोनिया बना दिया, देखो उन्होंने N2 से क्या बना दिया, अमोनिया बना दिया। इन्होंने, अब ये दूसरे बैक्टीरिया है कुछ जो क्या करते हैं, अमोनिया को नाइट्राइड में बदलते हैं, नाइट्रेट्स में बदल देते हैं, ये नाइट्रेट में बदल दिया, जैसे कि नाइट्रोसोमोनास, इसको क्या बोलते हैं, नाइट्रिफिकेशन बोलते हैं। सबका नाम अलग अलग है। अमोनिया में बदल रहा है तो अमोनीकरण, नाइट्रेट में बदल रहा है तो नाइट्रिफिकेशन। ठीक है, अब कुछ ऐसे भी हैं जो क्या करते हैं, नाइट्रोसोकोकस बैक्टीरिया अमोनिया का ऑक्सीकरण करके इसको नाइट्राइट्स में बदल देता है, जैसे नाइट्रोबैक्टर। एग्जाम्पल क्या हो गया इसका, नाइट्रोबैक्टर हो गया। ठीक है, जीवाणु के नाम आपको याद रखने हैं, कौन कौन क्या क्या करता है। बादलों में बिजली चमकने और चट्टानों में घुलित करने के द्वारा भी नाइट्राइट्स बनते हैं। कुछ बिजली चमकती है तब भी कई बार नाइट्रोजन जो है वो नाइट्रेट में बदल जाती है प्राकृतिक रूप से, उसमें बैक्टीरिया हेल्प नहीं करते।
ऐसे ही कुछ और भी बैक्टीरिया है। अब ये तो हो गया नाइट्रोजन का मिट्टी में आने का काम, लेकिन मिट्टी से वापस नाइट्रोजन जाती कैसे, तो उसके लिए भी हमारे पास बैक्टीरिया है। वही सेम कहानी, जब पौधे मर जाएंगे, डेड हो जाएंगे, हम मर जाएंगे, तो नाइट्रोजन वापस मिट्टी में चली जाएगी। किस फॉर्म में? तो जैसे हमने बनाई थी नाइट्रेट के फॉर्म में। अब यहाँ पे एक बैक्टीरिया होते हैं जो क्या करते हैं, वापस जहां से नाइट्रोजन ली थी उसका जहां से बदला लिया था वापस चुकाना भी तो पड़ेगा। तो ये हमारे मरने के बाद, हमारे डेड हो जाने के बाद, जब हम जमीन में, राख में, जैसे भी आप मिट्टी में मिल जाते हैं, तो ये क्या करते हैं, जो भी नाइट्रेट है उसको वापस वायुमंडल में छोड़ देते हैं। तो भाई चक्रण पूरा हो गया ना, नाइट्रोजन ली थी वापस वायुमंडल में चली गई। इसे क्या कहते हैं, डीनाइट्रिफिकेशन कहते हैं। डीनाइट्रिफिकेशन मतलब वापस नाइट्रोजन देना। नाइट्राइट से पुनः किस में बदल देते हैं, ये नाइट्रोजन में बदल देते हैं और वायुमंडल के अंदर छोड़ देते हैं। इसके लिए मैंने डायग्राम भी बनवाया है, है ना, कैसे डायग्राम बना सकते हो एक बार और बना देती हूँ। ये देखो, ये मैंने बैक्टीरिया बना दिए छोटे छोटे, इसको नाम लिख देना बैक्टीरिया, ये पौधे लिख दिए, ये N2 लिख दी। N2 से पहले क्या बनाना है आपको, अमोनिया बनाना है। फिर अमोनिया से क्या बनाना है, Na3 बना, NO, NO3 बनाना है। फिर ये पौधों ने ले ली, फिर पौधे मर गए, ये मृत हो गए, तो NO3 वापस यहाँ पे मिल गया। अब यहाँ पे भी कुछ बैक्टीरिया है, कौन से, डीनाइट्रिफिकेशन, ये किस में बदल देंगे, N2 में वापस बदल देंगे। तो भाई चक्रण पूरा हो गया, नाइट्रोजन ली थी वापस चली गई, ठीक है। और मैंने अच्छा और बनाया है डिटेल क्लास के अंदर, क्योंकि हम तो भाई आपको पता है रिवीजन कर रहे हैं सिर्फ। अब दूसरा है कार्बन चक्र। नाइट्रोजन ली थी दे दी, जल लिया था दे लिया, कार्बन भी ले रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं ना पौधे, वो कैसे वापस देते हैं, तो सेम कहानी, पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को लेंगे किससे, रंध्रों से, अपना खाना बनाते हैं, फिर उन पौधों को हम खा जाते हैं। फिर जब हम मरेंगे और पौधे मरेंगे तो मिट्टी में मिल जाएंगे, वापस कार्बन डाइऑक्साइड मिट्टी में मिल जाएगी और वायुमंडल में चली जाएगी। एक तो ये तरीका है। दूसरा, हम क्या करते हैं, हम जब सांस अंदर लेते हैं, ऑक्सीजन अंदर लेते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं ना, तो भाई कार्बन डाइऑक्साइड वापस चली गई, पौधों ने वायुमंडल से ली थी, हम वापस दे रहे हैं, है ना, हम कार्बन डाइऑक्साइड दे देते हैं, ऑक्सीजन ले लेते हैं, तो हम क्या कर रहे हैं भाई, वहां की कमी पूरी कर रहे हैं ना, जो कार्बन डाइऑक्साइड पौधे ले रहे हैं उतनी कार्बन डाइऑक्साइड हम वापस वायुमंडल में डाल देते हैं, तो चक्रण पूरा हो जाता है। कार्बन भी जीवन का आधार है, सब जगह पे काम में आएगा, ये भी प्रोटीन बनाने में, कार्बोहाइड्रेट बनाने में, नाभिकीय संगठन में, नाभिकीय अम्ल मतलब डीएनए आरएनए, ठीक है, उसी को नाभिकीय अम्ल बोलते हैं। किसी जीव के शुष्क भार में अगर हम देखें तो अगर हम एक जीव की बात करें तो अगर हम किसी जीव की बात करें उसका वेट जो है उसका 49% कार्बन है हमारे अंदर, ठीक है।
कार्बन बहुत सी, बहुत सारी चीज़ों में काम में आता है और पत्थरों में भी मिलता है हमें, जैसे कि हीरा और ग्रेफाइट के अंदर भी कार्बन होता है। हीरे में कार्बन है, प्योर कार्बन है हीरा, ठीक है। यौगिक के रूप में यह वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में रहती है और इस प्रकार खनिज में कार्बोनेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट के रूप में भी रहती है। ये नाम थोड़े से आपको याद करने पड़ेंगे बच्चों, जिनकी केमिस्ट्री अच्छी है उनको तो याद हो जाएगा। सभी जीव रूप कार्बन अणुओं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, वसा, न्यूक्लिक अम्ल और विटामिन में भी मिलते हैं, सब जगह मिल रहे हैं। ये भी क्या करते हैं, सबसे पहले बाहरी और भीतरी कंकाल भी कार्बोहाइड्रेट कार्बोनेट का बना होता है। जो समुद्र के अंदर जीव रह रहा है ना, मैंने कहा था कवच बनता है, वो किसका बनता है? कार्बोनेट का बनता है, उसमें भी तो कार्बन है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे भी क्या कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करते हैं क्लोरोफिल की उपस्थिति में, है ना। सबको पता है प्रकाश संश्लेषण क्या होता है। यह प्रक्रिया वायुमंडल और जल में घुले कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में बदल देती है। ये बात हम स्टार्टिंग में करके आए हैं, वही सेम बात वापस से लिखनी है, ठीक है। अब क्या है, जीवित प्राणियों में ऊर्जा प्रदान करने की प्रक्रिया ग्लूकोज का उपयोग करती है। हम पौधे क्यों खा रहे हैं? क्योंकि हमने, हमें वो ग्लूकोज चाहिए जो पौधों ने बनाई है। पौधों ने तो बना ली, हम डायरेक्टली नहीं बना पा रहे ग्लूकोज, तो हम पौधों को खाते हैं। फिर हम जब सांस लेते हैं, श्वसन करते हैं, तो हम उस ग्लूकोज को जलाते हैं अंदर। जलाते हैं मतलब आग लगाना नहीं होता, जलाने का मतलब होता है हमारे शरीर के अंदर हम क्या करते हैं, जो ग्लूकोज होती है उसको ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया करते हैं। क्रिया होती है लेकिन उसको हम दहन कह देते हैं। ये वैसा वाला दहन नहीं है जो आग लगाते हैं, वैसा वाला दहन नहीं है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, कार्बन को उपयोग करके हम कार्बन डाइऑक्साइड बना लेते हैं शरीर के अंदर और वापस उस कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ देते हैं, ऑक्सीजन अंदर ले लेते हैं। यह कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में वापस चली जाती है। उसके अलावा और क्या करते हैं भाई, ईंधन जलाते हो, लकड़ियां जला रहे हो, कोयला जला रहे हो, उससे भी तो कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, वो भी वायुमंडल में चली जाती है। तो जो पौधे उधर ले रहे हैं वापस मिल भी जाता है वायुमंडल को, ठीक है, वायुमंडल में प्रवेश हो जाती है। खाना पकाने में, उद्योगों में, औद्योगिक क्रांति से मानव बड़े पैमाने पर जीवाश्म ईंधन का जलना शुरू हुआ। अब इससे नुकसान भी हो रहा है हमें, है ना। हमने चक्र तो ठीक है चल रहा है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, ले तो कम रहे हैं, दे ज्यादा रहे हैं वायुमंडल को। जितने भी हमारे इंडस्ट्रियल एरिया, जनसंख्या बढ़ रही है, जलान चीजें जल रही हैं, है ना, इंडस्ट्री चल रही है, इससे बहुत सारी कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल के अंदर मिल रही है, जिससे वायुमंडल दूषित होता जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ती जा रही है। क्योंकि हमने कहा कि कितनी होनी चाहिए, 0.03% ही होनी चाहिए, इससे ज्यादा अगर हो जाएगी तो हमारे लिए नुकसानदायक है। हम तो पेड़, पेड़ तो काटते जा रहे हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे थे, और दे ज्यादा रहे हैं, जनसंख्या बढ़ रही है, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा दे रहे हैं, इंडस्ट्री लगा रखी है, चीजें जला रहे हैं, पोल्यूशन फैला रहे हैं, तो उससे हमारी पृथ्वी पे क्या हो रहा है भाई, नुकसान हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा दुगनी होती जा रही है, इससे दुगनी हो रही है जो हमारे लिए नुकसानदायक है, इससे बढ़नी नहीं चाहिए।
जल की तरह कार्बन भी विभिन्न भौतिक और जैविक क्रियाओं द्वारा पुनर्चक्रित हो जाता है। सबका चक्रण सेम है, अल्टीमेटली सब में यही हो रहा है। ठंडे मौसम में उष्णकटिबंधीय पौधों को गर्म रखने के लिए आवरण बनाने की क्रिया में भी इसका उपयोग किया जाता है। ग्रीन हाउस समझाया था आपको, ग्रीन हाउस क्या होते हैं? ठंडे इलाकों में क्या करते हैं, ऐसे हट जैसा बनाते हैं, है ना, ऐसा झोपड़े जैसा मैंने आपको बताया था, कांच का बनाते हैं और अंदर पौधे लगाते हैं, इसको ग्रीन हाउस कहते हैं ना। एक ग्रीन हाउस वो है पॉल्यूशन वाला, लेकिन वो इस शब्द से आया है, ये मैंने आपको समझाया था ना कि इस शब्द से वो ग्रीन हाउस बना है, लेकिन अल्टीमेटली ग्रीन हाउस एक अच्छी चीज थी। हमने, हम क्या करते थे कि जो ठंडे प्रदेश थे वहां पे क्या था, देखो टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है तो पौधे जम जाएंगे, सांस कैसे ले पाएंगे, कैसे उनकी पत्तियां रहेंगी, तो वो क्या करते हैं, कांच का ऐसा घर बना लेते हैं। इस घर को क्या करते हैं, दिन में दरवाजा इसका ऊपर वाला छत खोल देते हैं तो सूरज की किरणें अंदर आ जाती है। अब जैसे जैसे शाम होती है तो उनको पता है बर्फ जमेगी, ठंडा मौसम हो जाएगा, तो ये इसको बंद कर देते हैं। बंद कर देते हैं तो सूरज की जो किरणें अंदर आई थी वो वापस नहीं जा पाती क्योंकि हमने बंद कर दिया। इसकी वजह से बाहर मान लो माइनस में टेम्परेचर चल हो गया, माइनस डिग्री सेंटीग्रेड चल रहा है, लेकिन अंदर वो सूरज की जो गर्म किरणें थे उसकी वजह से थोड़ा टेम्परेचर गर्म, गर्म वाला रहता है, गर्माहट बनी रहती है, तो पौधे जमते नहीं है, पौधे अपना आराम से जीवन यापन कर सकते हैं। इसको कहते हैं ग्रीन हाउस, ग्रीन हाउस, ठीक है। ग्रीन हाउस इफेक्ट अलग है, वो किसकी वजह से हो रहा है, वो कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से हो रहा है। ऐसा ही चीज अब कार्बन डाइऑक्साइड हमारी पृथ्वी के साथ कर रही है, लेकिन इससे हमें कोई फायदा नहीं हो रहा। जैसे यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ा हुआ है वैसे हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ने लग गया, तो वो ग्रीन हाउस इफेक्ट है, उसको कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ा रही है, ठीक है। इस प्रकार के आवरण को ग्रीन हाउस कहते हैं और वायुमंडलीय प्रक्रिया में ग्रीन हाउस होता है। ये रहा ग्रीन हाउस प्रभाव। अब ऐसा ही प्रभाव हमारी पृथ्वी पे कैसे हो रहा है कि ये हमारी पृथ्वी है और ये हमारा वायुमंडल है, इसमें क्या हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, zero point three, zero point zero three से बढ़ गई। अब सेम चीज जैसी वहां पे हो रही थी, वहां पे तो भाई हम किसी लाभ के लिए कर रहे थे, यहाँ पे हमारी पृथ्वी को नुकसान हो रहा है। कैसे कि सूरज की किरणें अंदर तो आती है, अब पृथ्वी से टकरा के वापस जानी चाहिए, लेकिन ये जो CO2 की लेयर है, यहाँ पे CO2 बहुत बढ़ गई, अब CO2 ने एक ऐसी लेयर बना दी है, इस लेयर की वजह से ये सूर्य की किरणें वापस नहीं जा पाती। अब वापस नहीं जाएगी तो यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ जाता है, तापमान बढ़ जाता है। वैसे ही गर्मियों के दिनों में 45-55 डिग्री टेम्परेचर रहता है और बढ़ा हुआ रहता है, तो इसको हम कहते हैं ग्लोबल वार्मिंग।
और इसीलिए हमने इसको क्या नाम दिया, ग्रीन हाउस इफेक्ट नाम दिया, क्योंकि ये ऐसा ही है, ये ग्रीन हाउस जैसा ही सिस्टम है, लेकिन ये तो फायदे के लिए कर रहे थे और यहाँ तो नुकसान हो रहा है। तो वो ग्रीन हाउस है और ये ग्रीन हाउस इफेक्ट है, दोनों में अंतर समझ गए। और डिटेल क्लास देख लेना, अच्छे से समझ में आएगा। वायुमंडल में विद्यमान कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि वायुमंडल की ऊष्मा में वृद्धि कर देती है, जिससे ताप बढ़ जाता है और इसी को हम क्या कह रहे हैं, उष्मीकरण, वैश्विक उष्मीकरण या ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। ये कार्बन चक्र है बच्चों, ठीक है। देखो पौधों ने CO2 ली, खाना बनाया, यहाँ से CO2 ली, फिर ये मर गए, फिर कंकाल बन गया, मिट्टी में कैल्शियम सब कुछ मिल गया, कार्बोनेट, फिर ये मिट्टी के अंदर मिल गया, पौधों ने वापस यहाँ से भी अवशोषित कर लेंगे। जो पॉल्यूशन है फैक्ट्री का वो भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है, तो ये साइकिल चलता जा रहा है। जीव जंतु भी क्या कर रहे हैं, श्वसन कर रहे हैं, रेस्पिरेशन मतलब श्वसन, श्वसन में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं। ऐसे ही ऑक्सीजन चक्र भी चलता है। सबके परसेंटेज तो आपको पता ही है, ऑक्सीजन कितनी परसेंट है वायु में, 21%। अब यहाँ पे भी देखो बैलेंस है, कैसे बैलेंस है, हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं, तो हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, उस कार्बन डाइऑक्साइड को पौधे ले लेते हैं, पौधे बदले में क्या छोड़ते हैं वायुमंडल में, ऑक्सीजन छोड़ते हैं। हालांकि वो भी ऑक्सीजन लेते हैं लेकिन हमारे कंपैरिजन में कम लेते हैं, ठीक है। ये कभी कॉन्सेप्ट, ये जो बच्चों का कॉन्सेप्ट है जो उनको बचपन में सिखाते हैं कि पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ये सही है, लेकिन सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं ये गलत है। जब वो श्वसन करते हैं, जब वो सांस लेते हैं पौधे, तब वो भी ऑक्सीजन लेते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है। वायुमंडल ऑक्सीजन पृथ्वी पर बहुत ही अधिक मात्रा में है और इसकी मात्रा कितने परसेंट है, 21% ये हम पहले देख चुके हैं। बड़े पैमाने पर पृथ्वी के पटल पर यौगिकों के रूप में वायु कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में पाई जाती है, है ना। जो भी ऑक्सीजन होती है वो किसी ना किसी के साथ कंबाइन कर लेती है, बॉन्ड बना लेती है, बंध बना लेती है, जुड़ जाती है। जैसे कि जो ऑक्सीजन है वो कार्बन के साथ जुड़ जाती है और क्या बना लेती है, कार्बन डाइऑक्साइड बना लेती है। पृथ्वी के पटल पर यह धातु और सिलिका के ऑक्साइड के रूप में भी मिलती है। इसी तरह यह धातुओं से भी जुड़ी रहती है, जैसे सिलिका के साथ जुड़ जाती है तो सिलिका ऑक्साइड बना लेती है, कैल्शियम के साथ जुड़ जाती है तो कैल्शियम ऑक्साइड बना लेती है। इस तरह ये धातुओं के साथ भी जुड़ी हुई रहती है। कार्बोनेट, सल्फेट, नाइट्रेट ये सब यौगिक है, केमिस्ट्री के अंदर पढ़ के आए होंगे, चैप्टर फर्स्ट सेकंड इसी बारे में है, क्या होते हैं कार्बोनेट, सल्फोनेट, ठीक है। तो ये सारे जो खनिज लवण है इन सब में ऑक्सीजन मिलती है हमें। यह जैविक अणु जैसे कार्बोहाइड्रेट, ये भी प्रोटीन में भी मिल रही है, कार्बोहाइड्रेट में भी मिल रही है, न्यूक्लिक अम्ल में भी मिल रही है। जैसे सल्फर मिल रहा, जैसे नाइट्रोजन मिल रहा था, कार्बन मिल रहा था, उसी तरह।
वायुमंडल से ऑक्सीजन का उपयोग तीन प्रक्रियाओं के द्वारा होता है, जिसमें सबसे पहला है श्वसन, जिसको हम रेस्पिरेशन कहते हैं। दहन यानी कि जलना, ये वो वाला जलना है जिसमें हम माचिस से जलाते हैं, ठीक है। नाइट्रोजन के ऑक्साइड, इन तीन चीजों के रूप में वायुमंडल में जो नाइट्रोजन है वो बैलेंस रहती है, ठीक है। श्वसन आपको बताया था, हम क्या करते हैं, हम श्वसन करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं तो ऑक्सीजन वायु में छोड़ देते हैं। पौधे क्या करते हैं, पौधे भी कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और बदले में क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण में हम क्या कर रहे हैं, जब करते हैं पौधे प्रकाश संश्लेषण तो वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन को वायुमंडल के अंदर लौटा देते हैं। यदि हम जीवन के श्वसन की प्रक्रिया में ऑक्सीजन को महत्वपूर्ण मानते हैं, परंतु कुछ जीव मुख्य रूप से जैसे बैक्टीरिया है, इनको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती, ये बिनारे बेचारे बिना ऑक्सीजन के जिंदा रहते हैं, त्वरित ऑक्सीजन द्वारा जहरीले हो जाते हैं, इनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, ये बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रहते हैं। वास्तव में बैक्टीरिया के द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण की प्रक्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में नहीं होती। अभी हम नाइट्रोजन स्थिरीकरण पढ़ के आए, उसमें ऑक्सीजन नहीं चाहिए उनको, इसलिए ये ऑक्सीजन काम में नहीं लेते, ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण बिना ऑक्सीजन के कर लेते हैं, क्योंकि ये श्वसन में भी ऑक्सीजन यूज नहीं करते। तो ऑक्सीजन साइकिल कैसे चल रहा है, इसका भी एक रफ डायग्राम बना सकते हैं। यहाँ पे बना दो भाई, पौधे बना दो, लेकिन एक बात जो मैंने आपको याद रखने को कही है वो हमेशा याद रखेंगे कि पौधे जब श्वसन करते हैं तब वो भी ऑक्सीजन यूज करते हैं। प्रकाश संश्लेषण में वो कार्बन डाइऑक्साइड यूज करते हैं, ऑक्सीजन दे देते हैं, लेकिन जब वो सांस लेते हैं, श्वसन करते हैं, तो वो भी ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं, ठीक है। तो ये क्या कर रहे हैं भाई, कार्बन डाइऑक्साइड यूज कर रहे हैं, बदले में क्या दे रहे हैं, ऑक्सीजन दे रहे हैं। यही ऑक्सीजन हम यूज कर लेते हैं, इंसान बना दूं एक, ठीक है, ये ऑक्सीजन हम यूज कर देते हैं, हम क्या दे देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड यूज कर लेते हैं। फिर प्लस जब हम डेड हो जाते हैं तो ये हमारे अंदर बहुत सारे ऑक्सीजन उपस्थित है। हमने कहा हमारे प्रोटीन में भी ऑक्सीजन है, हमारे कार्बोहाइड्रेट में भी ऑक्सीजन है, हमारी बॉडी में भी ऑक्सीजन है, जैसे कार्बन है, नाइट्रोजन है, वैसे ऑक्सीजन भी है। तो ये ऑक्सीजन जमीन में मिल जाती है और किसी ना किसी के थ्रू, जैसे पौधे ही वापस इसको ले लेंगे किसी फॉर्म के अंदर, जैसे कि कैल्शियम ऑक्साइड के फॉर्म में ले लिया या किसी फॉर्म में भी लेके ये क्या करते हैं, इस तरह साइकिल चलाते रहते हैं। तो ऑक्सीजन का बिल्कुल सिंपल है, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड चक्र आपको बनाना नहीं है, ठीक। तो ये थे जल चक्र, उसके बाद हमने नाइट्रोजन चक्र पढ़ा, हमने कार्बन चक्र पढ़ा, और इस पे से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, या तो जैव रासायनिक चक्र पे आता है या अम्लीय वर्षा पे, कुछ बता दिए मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जहाँ जहाँ पे क्वेश्चन बनते थे उसको आपको ध्यान में रखना है। तो ये One Shot यहाँ पे ख़त्म होता है, मिलेंगे नेक्स्ट One Shot के अंदर, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद।